दोस्तों, board मीटिंग का आज के सेशन में लास्ट सेक्शन करेंगे, section 175। Section 175 is resolution by circulation. 175 is resolution by circulation. Board meeting हम क्यों बुलाते हैं, सोचने की बात है। आइए पहले कंसेप्ट को समझते हैं। पहले एक कंसेप्ट को समझते हैं कि board मीटिंग एक वो इवेंट है। board मीटिंग क्या है? board मीटिंग वो इवेंट है जहाँ पर different directors different different direction से एकत्र होते हैं, इकट्ठे होते हैं। D one, D two, D three ये क्या है, डी फोर ये क्या है, डायरेक्टर्स हैं। ये क्या करते हैं, इस इवेंट में आ रहे हैं और इस इवेंट में आ रहे हैं और कुछ बिजनेसेस ट्रांजैक्ट करने हैं। हाँ, क्यों आ रहे हैं यहाँ? क्योंकि एक्ट में ऐसा लिखा है, क्योंकि आर्टिकल्स में ऐसा लिखा है, ठीक है, क्योंकि रूल्स में ऐसा लिखा है, क्योंकि उनके कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा लिखा है, क्योंकि शेयर होल्डर्स ने कोई resolution पास किया है अपनी जनरल मीटिंग में, उसकी वजह से डायरेक्टर्स इस मीटिंग में आ रहे हैं और यहाँ आके वो resolution पास करते हैं। तो देखो कितने सारे लोग मूवमेंट कर रहे हैं, कोई प्लेन से आ रहा है, कोई ट्रेन से आ रहा है, कोई कार से आ रहा है, कोई विदेश से आ रहा है, कोई देश से आ रहा है। तो ये लोग इस इवेंट को अटेंड करेंगे, इनके ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस company को बियर करने पड़ते हैं, इनको सिटिंग फीस पे करनी पड़ती है, सिटिंग फीस पे करनी पड़ती है board मीटिंग इवेंट करने, अ, board मीटिंग अटेंड करने के लिए। खाने का खर्चा, पीने का खर्चा इनका, हाँ पीने का खर्चा समझ गए ना, what is the meaning of पीने का खर्चा, खाने पीने का खर्चा इनका, घूमने का खर्चा, अपनी बीवी को साथ ले आएँगे उसका खर्चा, हम्म, तो होटल्स का खर्चा, boarding, lodging, food, travelling, sitting fees. तो company को ये board मीटिंग करनी भी कोई सस्ती नहीं पड़ती कई बारी। company को ये board मीटिंग करनी भी महँगा अफेयर है, कोई सस्ता अफेयर नहीं है, ये कोई सस्ता काम नहीं है। अब हमने एक इनोवेशन किया, एक नया आइडिया लगाया कि हम इस केस में हम क्या कर रहे हैं, डायरेक्टर्स की मूवमेंट कर रहे हैं resolution पास करने के लिए।
अगर हम इस प्रोसेस को रिवर्स कर दें, यानी रिजोल्यूशन की मूवमेंट कर दें, रिजोल्यूशंस, रिजोल्यूशन की मूवमेंट कर दें किसकी तरफ, डायरेक्टर्स की तरफ, तो ये सारा प्रोसेस ही चेंज हो जाएगा। यानी हम क्या करेंगे, हम पहले एक रिजोल्यूशन बनाएँगे, ठीक है, उस रिजोल्यूशन को सभी डायरेक्टर्स तक पहुंचाएँगे, जिससे क्या होगा कि उन डायरेक्टर्स को हम कैसे पहुंचाएँगे, हम थ्रू पोस्ट पहुंचाएँगे उन्हें, किसी भी पोस्टल स्पीड पोस्ट से, रजिस्टर पोस्ट से, कुरियर से, किसी भी ट्रांज-, किसी भी तरीके से उनके पास ये रिजोल्यूशंस पहुंचाएँगे, ठीक है। तो पहले ही बारी में पहला जो board मीटिंग का कंसेप्ट ये है कि डायरेक्टर्स को रिजोल्यूशन तक आना पड़ेगा। और section 175 का कंसेप्ट क्या है कि रिजोल्यूशन को डायरेक्टर तक जाना पड़ेगा, रिजोल्यूशन को डायरेक्टर तक जाना पड़ेगा, यानी हम रिजोल्यूशन को सर्कुलेट कर देंगे। भाई सिंपल बात है, रिजोल्यूशन को सर्कुलेट कर दिया जाएगा। जब रिजोल्यूशन को सर्कुलेट कर दिया जाएगा तो डायरेक्टर्स अपना अपना वोट भी वैसे ही देंगे जैसे उनके पास रिजोल्यूशन आया था। यानी they need not to convene a board meeting, यानी they need not to convene a board meeting. This is section 175, it's very important section, ठीक है। तो इसमें क्या पढ़ेंगे कि किन मुद्दों को हम इससे पास कर सकते हैं और किन मुद्दों को हम board resolution, uh, resolution by circulation से पास नहीं कर सकते। तो आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ बेटा, ये कंसेप्ट क्या है? This is the concept of section 175। आइए एक बारी हम बेटा क्या करेंगे, section 175 के कंसेप्ट को एक बारी दोबारा से, अब इसे हम एक्ट के अकॉर्डिंग सीखेंगे कि लॉ इसे कैसे रखता है। शाबाश, आइए नोट कीजिए, the board and committee. Committee का कंसेप्ट अभी, अब, अभी आपको मैंने नहीं बताया है। कमिटी क्या होती है, board में से भी एक अलग से ग्रुप बनाएँगे, उसे कमिटी बोलेंगे। जैसे audit committee एक एग्जांपल है, यानी ग्रुप विद इन अ ग्रुप। यानी देखो हमारे पास 15 डायरेक्टर हैं, सभी डायरेक्टर्स को हर, हर केस में बुलाने की जरूरत नहीं पड़ती। यानी एक हमारे पास एक डायरेक्टर्स है और इंजीनियर है, तो उसे हमने अकाउंट्स वाली मीटिंग में बुला के उसे क्या करेंगे? तो इसीलिए हम कमेटी बना देते हैं। अगली क्लास में, आज ही की क्लास में आगे ये कंसेप्ट हम डिस्कस करेंगे। तो कमेटी का मतलब क्या है? A group within the board of directors, यानी चार पाँच टेक्निकल कमेटी बना देंगे, audit committee बना देंगे, ठीक है, और कई सारी कमेटीज हम फॉर बेटर कॉर्पोरेट गवर्नेंस बना देते हैं। कमेटी का मतलब होता है a group within the group, इसे भी हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो board की board मीटिंग और कमेटी मीटिंग। कमेटी मीटिंग मतलब वो मीटिंग जो एक सिलेक्टेड डायरेक्टर्स की होगी मीटिंग। कमेटी मीटिंग का मतलब क्या है बेटा? Meeting of selected directors. Board committee thereof, शाबाश, या हम board, board की बात कर रहे हैं या कमेटी देयर ऑफ की बात कर रहे हैं। मे पास, मे यानी मे मतलब ऑप्शन है उनके पास, may pass any resolution, any resolution मतलब कोई भी रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं। ध्यान से सुनना होगा आपको पूरा बात, पूरी बात ध्यान से सुनना होगा बिफोर मेकिंग एनी कंक्लूजन, ठीक है। The board committee thereof may pass any any resolution by circulation, any resolution by circulation. पूरी बात देखो, कोई भी कंक्लूजन मेक करने से पहले पूरी बात सुननी होगी, आधी अधूरी बात से कोई कंक्लूजन नहीं कर सकते। Except those resolutions, except those resolution, यानी कुछ ऐसे रिजोल्यूशंस होने वाले हैं जिनको आप रिजोल्यूशन बाय circulation से पास नहीं कर सकते। Except those resolutions which are not, which are not, ठीक है, ध्यान से आप मेरी बात को आ, सुनना। May pass any resolution by circulation except those resolutions which are not, ठीक है, या न, आप इस चीज को ऐसे लिख सकते हैं पॉजिटिव लैंग्वेज से, except those resolutions which are required to be passed, which are required to be passed only at the board meeting, only at the board meeting, यानी जिनके लिए board मीटिंग अटेंड करना जरूरी है उन मुद्दों को छोड़कर जहाँ ला ने, जहाँ companies act ने ये कहा है कि इन मुद्दों पर board मीटिंग करना जरूरी है, उन मुद्दों को छोड़कर बाकी कोई भी मुद्दे पर, चाहे वो कमेटी मीटिंग हो, चाहे वो board मीटिंग हो, चाहे वो कमेटी मीटिंग हो, चाहे वो board मीटिंग हो, ध्यान से सुनना, रिजोल्यूशन बाय circulation पास हो सकता है किसी भी मुद्दे पर। आप इस लैंग्वेज को दोबारा से एक बारी, अ, एनालिसिस करेंगे। क्या कह रहे हैं बेटा, ध्यान से सुनो। section 175 क्या है बेटा? Section 175 is resolution by circulation. Board committee thereof may pass, may pass board committee may, may word है, pass any resolution, any resolution by circulation except those which are required by the act, which are required, which are required to be passed only at the board meeting. ठीक है बेटा, यहाँ ब्रैकेट में लिख लीजिए लास्ट में बाय एक्ट और आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन। लास्ट में बेटा लिख लीजिए बाय एक्ट, ठीक है, बाय एक्ट और आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, यानी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन या एक्ट में ये लिखा है कि इस काम के लिए board मीटिंग जरूरी है करनी, तो उस काम के लिए तो board मीटिंग आपको जरूर करनी पड़ेगी। अदरवाइज आप किसी भी, किसी भी, अ, रेजोल्यूशन को बाय circulation ट्रांजैक्ट कर सकते हैं। किसी भी रेजोल्यूशन को बाय circulation आप ट्रांजैक्ट कर सकते हैं। शाबाश, आप आगे बढ़ेंगे बेटा, हम इस कंसेप्ट को आगे लेकर चलते हैं। शाबाश। The requirements are as under, यानी आप resolution बाय circulation पास करना चाहते हैं तो क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स एक्ट की हो सकती हैं वो हमें ध्यान से यहाँ पे देखना होगा। Requirements, requirements are as under, आप ध्यान से मेरी बात को सुनिए। रिक्वायरमेंट्स, रिक्वायरमेंट मतलब क्या-क्या चीजें जरूरी हैं ऐसा करने के लिए, किन-किन चीजों को आपको करना पड़ेगा, क्या-क्या काम आपको करने पड़ेंगे, वो सबसे पहले आप हम सीरियल वाइज नोट करेंगे और इस सेक्शन के कंसेप्ट को हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं बेटा इस सेक्शन के ऊपर, कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा ये बात सोचने की है। तो सबसे पहला काम हमने ये करना है circulation ऑफ ड्राफ्ट। सबसे पहला काम क्या करना है, circulation ऑफ ड्राफ्ट। तो सबसे पहले ड्राफ्ट को सर्कुलेट करना है, यानी जिस रेजोल्यूशन को आप ट्रांजैक्ट करना चाहते हैं उसे पहले लिख लीजिए। ड्राफ्ट का मतलब पहले लिख लीजिए और उसे फिर सर्कुलेट कीजिए, यानी उस रेजोल्यूशन को सभी डायरेक्टर्स तक पहुंचाइए। आइए आगे हम लिखेंगे the draft of the resolution, the draft of the resolution along with necessary, along with all necessary, all necessary papers, all necessary papers must be circulated, must be circulated as under, यानी ड्राफ्ट रिजोल्यूशन, यानी पहले आपने क्या बनाना है, रिजोल्यूशन को ड्राफ्ट फॉर्म में लिखना है। Draft of the resolution, draft of the resolution मतलब क्या कि रिजोल्यूशन को पहले ड्राफ्ट कर लीजिए, ड्राफ्ट कर लिया रिजोल्यूशन को, फिर उसको नेसेसरी पेपर्स उसके साथ अटैच करके एक बंडल बना के, एक पैकेट बना के must be circulated as under, उसको सर्कुलेट करना है। सर्कुलेट कैसे करना है, शाबाश, ठीक है, सर्कुलेटेड एज अंडर, शाबाश, आपने किस तरह से सर्कुलेट करना है बहुत ध्यान से आपने ये बात नोट करनी होगी आपको, शाबाश। To all persons, to all the members, all the members लिखेंगे, मेंबर्स मतलब यहाँ पे क्या है, directors, members of the board यानी board of directors, members of the board यानी जितने भी डायरेक्टर्स हैं सबको जाएगा, और द कमेटी, और द कमेटी यानी board की, board में से कोई एक और ग्रुप बना रखा है जिसे आप कमेटी बोल रहे हैं। To all the members of the board और द कमेटी, कमेटी के जितने भी मेंबर हैं <clears throat> या board ऑफ डायरेक्टर के जितने भी मेंबर हैं सबको वो सर्कुलेट होगा। सबको वो सर्कुलेट कहां पर होगा, कहां भेजना है आपको, आइए आगे नोट कीजिए, शाबाश। एट देयर रेजिडेंस, कहां भेजना है, एट देयर रेजिडेंस, भाई जहां उनका रेजिडेंस है वहां भेजना है, ठीक है। एट देयर रेजिडेंस, रेजिडेंस नहीं लिखिए, आप लिखिए at their registered address, residence नहीं वर्ड ठीक यहाँ पे, आप लिखिए एट देयर रजिस्टर्ड एड्रेस, जो भी उनका रजिस्टर्ड एड्रेस, जो भी उनका registered address with the company है वहां भेजिए, with the company, at their registered address with the company, ठीक है। कैसे भेज सकते हैं, ठीक है, by, by following manners, by following manners. आप, मैंने देखो टुकड़े टुकड़े करके डेफिनेशन को बता दिया आपको ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप भूले नहीं। कैसे कैसे आप भेज सकते हैं, बाय हैंड डिलीवरी, आप हैंड डिलीवरी कर सकते हैं।
ठीक है, बाय पोस्ट, आप बाय पोस्ट उसे भेज सकते हैं, बाय हैंड डिलीवरी कर सकते हैं, बाय पोस्ट आप भेज सकते हैं, कुरियर भेज सकते हैं, कुरियर ट्रांजैक्शन भी आप कर सकते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मीन्स से भी भेज सकते हैं, by electronic means, by electronic means यानी ईमेल कर सकते हैं आप, ठीक है, इंक्लूडिंग ईमेल। और इस पे क्वेश्चन आ सकता है चार नंबर का इस पॉइंट पर, वो आपसे पूछेगा कि ईमेल से सर्कुलेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, यस कर सकते हैं। फैक्स कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, और by fax, electronic means including email and fax, fax भी इलेक्ट्रॉनिक मोड में, इलेक्ट्रॉनिक मोड में कवर होता है। चलिए बेटा, तो board मीटिंग में डायरेक्टर्स क्या करते हैं, रेजोल्यूशन को अप्रूव करते हैं, तो यहाँ भी अप्रूव कैसे करेंगे, आइए हम अपनी इस नॉलेज को हम आगे बढ़ाएँ। चलिए, हमने क्या कहा, circulation ऑफ ड्राफ्ट। पहला काम क्या करना होगा, रेजोल्यूशन को ड्राफ्ट करना होगा। ड्राफ्ट करने के लिए क्या-क्या आपको करना है वो सब बातें हमने यहाँ नोट करी। अब सेकंड पॉइंट नोट करेंगे, अप्रूवल चाहिए बेटा हमें। The resolution should be, the resolution should be approved, resolution should be approved by a majority of, by a majority of directors, of all the directors, all the directors या members of committee बात हम कर रहे थे, members who are entitled to vote, who are entitled to vote, जो वोट देने के हकदार हैं, to vote on the resolution. बोलो बेटा, बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? शाबाश भाई। board मीटिंग के बाद उनके रिकॉर्ड्स तैयार किए जाते हैं, board मीटिंग के बाद उनके रिकॉर्ड्स तैयार किए जाते हैं और उसे क्या कहते हैं, मिनट्स कहते हैं। तो मिनट्स के रेजोल्यूशन बाय circulation जब आप पास करोगे तो उसकी एंट्री मिनट्स की, मिनट्स की मतलब कैसे तैयार की जाएगी, ठीक है। आ, तीसरा पॉइंट हम लिखेंगे बेटा मिनट्स के ऊपर, वेयर अ रेजोल्यूशन। भाई जब आप board मीटिंग करते हो तो उसके रिकॉर्ड्स मेंटेन करते हो इन ऑर्डर ऑफ टाइम। जब इन ऑर्डर ऑफ टाइम आप board मीटिंग के रिकॉर्ड्स नोट करोगे तो उन्हें कहा जाता है मिनट्स। अब board मीटिंग तो आपने करी नहीं, लेकिन resolution बाय circulation पास कर लिया, तो उसके मिनट्स कैसे आप तैयार करोगे, ये बात यहाँ समझने की है। Where a resolution is passed, where a resolution is passed by circulation, where a resolution is passed by circulation to prove, to prove its authenticity, authenticity, authenticity मतलब कि वो वाकई में उनकी अथॉरिटी है, वो ओरिजिनल है, वो ऑथेंटिक है। The company shell, ठीक है, the company shell, company की एक ड्यूटी क्रिएट कर रहे हैं यहाँ पे, ध्यान से आप नोट करेंगे। The company shell, company क्या-क्या काम करेगी इसके लिए आइए आगे फर्दर हम इसे नोट डाउन करेंगे। Company shall first note the same, note the same in the next board meeting, in the next board meeting, यानी जो भी अगली board मीटिंग होगी वहाँ उसे आप you will take note and, and शाबाश, make it a part of, make it a part of शाबाश the minutes of the part of the minutes of that meeting, minutes of that meeting, यानी अगली board मीटिंग के मिनट्स का उसे पार्ट बना दिया जाएगा, अगली board मीटिंग का उसे पार्ट बना दिया जाएगा बेटा। तो आइए बेटा, फर्स्ट हमने क्या देखा, section 175 की हमने कंसेप्ट को देखा, फिर हमने क्या क्या उसकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है उसकी। पहला circulation ऑफ ड्राफ्ट हमने देखा, पहले हमने circulation, हमें ड्राफ्ट सर्कुलेट करना पड़ेगा ये देखा। फिर दूसरा हमने ये देखा कि रेजोल्यूशन अप्रूव्ड होना चाहिए, हमने फिर देखा the resolution should be approved, should approved by a majority of all the directors members who are entitled to vote on that resolution. और बेटा फिर हमने देखा where a resolution is passed, where a resolution is passed by circulation to prove its authenticity, इसकी ऑथेंटिसिटी को प्रूव करने के लिए company क्या करेगी, company की क्या ड्यूटी है, company की ये ड्यूटी है company की ये ड्यूटी है, note the same in the next board meeting and और make it a part of the minutes of that meeting. शाबाश बेटा। अब एक, एक क्वेश्चन ये है कि resolution बाय circulation से जो आप काम कर रहे हो, कुछ डायरेक्टर्स चाहते हैं, ठीक है बेटा, कुछ डायरेक्टर चाहते हैं कि इस मुद्दे को तो आपने circulation से पास कर लिया है, लेकिन हमें तो मीटिंग बुलानी है, ठीक है, हमें तो क्या बुलानी है, मीटिंग बुलानी है, हम circulation से नहीं चाहते इसे, हम तो इसे मीटिंग में डिस्कस करना चाहते हैं, ठीक है। वेयर आप लिखिए बेटा, ईपीक्यू क्वेश्चन लिखिए यहाँ पर, एक्सपेक्टेड प्रैक्टिकल क्वेश्चन लिखिए, where a resolution is passed, शाबाश, अ, आप ऐसे लिखिए, वेयर नॉट लेस देन, ऐसे लिखिए, where not less than one third of, one third of the total number of the, of the total number of, total number of directors, total number of directors या members of committee members require, शाबाश, that the matter, that the matter, matter मतलब जो भी आपने circulation से पास किया है मैटर, ठीक है, जिसका circulation हुआ है, must be decided, must be decided at the, at the board meeting, at, uh, the board meeting, the chairperson, जो भी चेयरपर्सन होगा board, board का, chairperson shall put the resolution, shall put the resolution, शाबाश, to be decided, to be decided at a board meeting, at a board meeting. आइए क्या लिखा बेटा, आइए इसे हम ध्यान से समझेंगे एक बारी। आइए बेटा हम ध्यान से समझेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Where not less than one third, यानी वन थर्ड से कम नहीं होनी चाहिए। Where not less than one third of the total number of directors, total directors का वन थर्ड निकालिए पहले, ठीक है। रिक्वायर, that the matter must be decided at the board meeting. वो कहते हैं कि हम circulation से नहीं चाहिए, हमें तो इस मुद्दे पर, हमें तो इस मुद्दे पर क्या करनी है, board मीटिंग करनी है। तो क्या होगा, the chairperson shall put the resolution to be decided by at the at a board meeting. शाबाश बेटा, ये फोर्थ पॉइंट था इसका। आइए इसका, इस सीरीज का, इस सेक्शन का एक सबसे लास्ट पॉइंट हम डिस्कस ये करेंगे। आइए बेटा, सबसे लास्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे, आप ध्यान से आप इसे नोट करेंगे बेटा। शाबाश। अब हम क्या करेंगे, matters, matters which can not be, एक लिस्ट बनाएँगे एक्ट से, एक्ट की लिस्ट बना रहे हैं। देखो आर्टिकल तो हम किसी company के, हम पढ़ने, आर्टिकल्स के बारे में तो हम किसी company के बारे में कैसे सोच सकते हैं, लेकिन हम क्या बना रहे हैं, हम एक लिस्ट बना रहे हैं matters which can not be decided by circulation, can not be decided by circulation. हम ऐसे मुद्दों को पढ़ेंगे जिन्हें आप circulation से पास कर ही नहीं सकते, जिन्हें आप circulation से पास नहीं कर सकते, ठीक है। For, for such matters, for such matters a board meeting is required. So for such matters a board meeting is required. यानी इन मुद्दों को, इन मुद्दों के लिए हम board मीटिंग चाहिए ही चाहिए बेटा, ठीक है। शाबाश बेटा। Matters which can not be decided by circulation, ठीक है। There are some matters which require consideration at a board meeting, ठीक है, and cannot be passed as circular resolution, and cannot be passed by circular resolution. तो आइए हम डिसाइड करते हैं, सबसे पहले लिस्ट बनाते हैं। तो इसमें सबसे पहला है, आइए इसकी एक लिस्ट बनाएँगे, अ, सेक्शन 161 सब सेक्शन 4, ठीक है। क्या है, filling of casual vacancy by directors, filling of casual vacancy, casual vacancy by directors. ये काम आप circulation से नहीं कर सकते, इसके लिए आपको board मीटिंग बुलानी ही पड़ेगी। ये काम आप circulation से नहीं कर सकते। आइए हम एक लिस्ट बना रहे हैं कि किन किन मुद्दों के लिए आपको board मीटिंग बुलानी जरूरी है, यानी ये ये बातें रेजोल्यूशन बाय circulation से नहीं हो सकती। सेक्शन 179 सब सेक्शन 3 का जो मैटर है वो भी आप रेजोल्यूशन बाय circulation से नहीं कर सकते।
ठीक है, शाबाश। पावर ऑफ डायरेक्टर्स है इसमें, पावर टू क्या है 179 सब सेक्शन 3, मैंने शायद अभी आपको अभी तक क्लास में डिस्कस नहीं हुआ है, ठीक है, लेकिन आप नोट कर लीजिए बेटा। Power to make, power to make a call on share holder, अगर आपको शेयर होल्डर से पैसा मंगवाना है, अ, तो शेयर होल्डर्स, तो आप ये काम circulation से नहीं कर सकते। Issue of debentures, issue of debentures यानी ये काम आप circulation से नहीं कर सकते। शाबाश। तीसरा है बोरो मनी, बोरो मनी, शाबाश, otherwise then, otherwise borrow money otherwise then on debentures, यानी ये काम भी आप, ये काम भी आप circulation से नहीं कर सकते। इसका ये हम, ये सब काम हम नोट कर रहे हैं कि ये, ये काम आप board मीटिंग में कर पाएँगे ओनली, और circulation से ये काम नहीं कर पाएँगे। ध्यान से सुन लीजिए, 179(3 के जितने भी हम, अ, काम कर रहे हैं वो आप, वो आप resolution ऑफ बाय circulation से ट्रांजैक्ट नहीं कर पाएँगे। Invest the companies fund, invest the companies fund, आप company का पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये काम आप circulation से नहीं कर पाएँगे। इस काम के लिए आपको board मीटिंग करनी पड़ेगी। मेक लोन्स, और आप लोन देना चाहते हैं, ठीक है, मेक लोन्स, अगर आप कर्ज देना चाहते हैं, कर्ज देना चाहते हैं, कर्ज देना, देना दे भी नहीं सकते और ले भी नहीं सकते, इन दोनों काम के लिए आपको मीटिंग करनी पड़ेगी। 179(3 हम क्या लिस्ट बना रहे हैं, प्राइमरली हम एक लिस्ट बना रहे हैं कि कौन-कौन से काम हम board मीटिंग में कर सकते हैं, कौन-कौन से काम हमें board मीटिंग में करने होंगे। इन सब कामों को circulation से, देखो बार-बार बोल रहा हूं, कान खोल के, कान खोल के, कान खोल के सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट चल रहा है। इन सब कामों को आप board मीटिंग में ही करेंगे। आप शाबाश, आप इसमें, अ, रेजोल्यूशन बाय circulation आप इसे नहीं कर सकते। सेक्शन 179 सब सेक्शन 3 के बाद 182, आप पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन नहीं कर सकते, आप पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशंस नहीं कर सकते, आप पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाएँगे। कैसे नहीं कर पाएँगे? board मीटिंग से आप, अ, circulation से आप नहीं कर पाएँगे। 182 यानी board मीटिंग आपको यहाँ से करनी ही करनी होगी। नंबर चौथी बात, 182, 188 में रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं, रिलेटेड पार्टी 182 भी अभी डिस्कस नहीं किया है, ये भी आने वाली क्लासेस में डिस्कस होगा। 188 भी अभी डिस्कस नहीं हुआ है। रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको क्या करना होगा, इसके लिए भी आपको board रेजोल्यूशन पास करना ही करना होगा, कोई चॉइस नहीं है, कोई ऑप्शन नहीं है। 188, 184 में भी आपको board मीटिंग करनी ही करनी पड़ेगी। वन, अ, शाबाश, disclosure of directors interest, disclosure of directors interest. अगर मान लीजिए कोई इंटरेस्टेड डायरेक्टर्स है, वो अपना इंटरेस्ट डिस्क्लोज करना चाहता है, डायरेक्टर्स इंटरेस्ट, तो ये काम भी कैसे होगा? ये काम भी board मीटिंग के अंदर होगा। इसके लिए भी आप circulation से ये काम नहीं कर सकते। और 186 loans and investment by a company, loans and investment by a company, ये काम भी आप board मीटिंग के थ्रू ही कर पाएँगे ओनली, यानी resolution ऑफ circulation से पास नहीं कर पाएँगे। और सेक्शन 196 में appointment of managing director, appointment of, appointment of managing director की हम बात करें एंड डब्ल्यूटीडी की बात करें, अपॉइंटमेंट करें, या मैनेजर की हम बात करें, यानी मैनेजर की अपॉइंटमेंट की हम बात करें, ठीक है, and approval of terms and conditions, and approval of, approval of terms and conditions, यानी उनके अपॉइंटमेंट के टर्म्स एंड कंडीशंस को अप्रूव करना हो चाहे, तो ये काम हम, ये सारे काम हम board मीटिंग के थ्रू नहीं कर पाएँगे। ये सभी काम हमें रेजोल्यूशन बाय circulation से ही करने होंगे। ये काम, ये सारे काम हम board मीटिंग के थ्रू ही, ये सारे काम हम board मीटिंग के थ्रू कभी नहीं कर पाएँगे। इन सभी कामों के लिए हमें क्या करनी होगी दोस्तों? इन सभी कामों के लिए हमें board मीटिंग करनी होगी। ये लास्ट पॉइंट, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था इसका। आइए इसे हम एक बार रिवाइज करना चाहते हैं। Matters which can not be decided by circulation, हम क्या पढ़ेंगे, एक लिस्ट बनाएँगे जिन्हें आप circulation से ट्रांजैक्ट नहीं कर पाएँगे। क्यों नहीं कर पाएँगे? Such matters, for such matters a board meeting is required, for such matters a board meeting is required. तो सबसे पहला है 161 subsection 4, 161 subsection 4, filling of casual vacancy by directors. Directors अगर कैजुअल वैकेंसी के थ्रू, अ, अपॉइंट, डायरेक्टर की अपॉइंटमेंट करना चाहते हैं, फिल करना चाहते हैं, कैजुअल वैकेंसी को फिल करना चाहते हैं, तो ये काम आप, अ, board मीटिंग में ही कर पाएँगे। 179 subsection 3, power to make call, power to make call on shareholders, issue of debentures, borrow money otherwise than on debentures, invest the company's funds, make loans. ये पाँचों काम, ये पाँचों काम आप केवल board मीटिंग में कर पाएँगे, रेजोल्यूशन बाय circulation में ये काम नहीं कर पाएँगे। 182 का मैटर है पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन। आप पॉलिटिकल पार्टी को चंदा देना चाहते हो, पॉलिटिकल पार्टी को चंदा नहीं दे सकते आप बाय circulation, इसके लिए board मीटिंग करनी पड़ेगी। 188 में रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन करेंगे, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन करने के लिए भी board मीटिंग चाहिए होगी। 184 में disclosure of directors interest board meeting में ही कर पाएँगे केवल। लोन्स एंड इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं company की, 186 में आप ये फैसला सिर्फ board मीटिंग में ले पाएँगे।
196 appointment of MD, appointment of MD, WTD manager and approval of the terms and conditions, ये सब काम आप केवल और केवल board मीटिंग में कर पाएंगे। ये काम आप रेजोल्यूशन कान खोल के सुन लीजिए, कान खोल कर सुन लीजिए, इसको रट लीजिए, याद कर लीजिए। This is very very important, exam में आपको ये मार्क्स दिला सकता है सेक्शन, तो आप इसलिए इसे बहुत अच्छे से लर्न कर लीजिए इन सब मुद्दों के ऊपर, इन सब मुद्दों के ऊपर board मीटिंग, और अदरवाइज इन सब में से ये छाए रहेंगे सेक्शंस, ठीक है। अदरवाइज मैं आपको बता रहा हूँ, इस सेक्शन, अ, सिर्फ section 175 के पॉइंट ऑफ व्यू से मत पढ़िए इन्हें, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन वैसे भी आने वाले हैं एग्जाम में, इनमें से बहुत सारे, इनमें से कोई ना कोई सेक्शन आपको रखा हुआ मिलेगा। ये सारे सेक्शन आपको बहुत अच्छे से करने हैं। दैट्स, uh, और that's it for section 175। 175 के लिए इतना ही है। अब आगे, आगे की सेशन में हम कमेटीज के बारे में बातें शुरू करेंगे। हम डिफरेंट कमेटी, कमेटी का क्या कंसेप्ट है, committee is a group, committee is a group, committee is a group out of the board of directors, a group out of a group, board of director itself a group, तो उस ग्रुप में से एक छोटा ग्रुप बना देंगे स्पेसिफिक काम करने के लिए, तो उसे कहेंगे कंसेप्ट ऑफ कमेटी। आइए हम उसे अभी अच्छे से सीखने की कोशिश करते हैं। आइए बेटा हम कमेटीज के कंसेप्ट को करेंगे कि कमेटी का क्या कंसेप्ट है। कमेटी का कंसेप्ट, अ, समझने से पहले आइए इसका कंसेप्ट समझते हैं, ठीक है। board ऑफ डायरेक्टर्स क्या है? board ऑफ डायरेक्टर्स क्या है? board ऑफ डायरेक्टर एक ग्रुप है जिसमें यानी ये, ये ग्रुप है और इसे हम बोलते हैं ब्रेन ऑफ द company. ये company का ब्रेन है। company, हम ब्रेन से क्या काम करते हैं? हम अपने हर ऑर्गन से कोई ना कोई काम करते हैं। हम हाथों से कुछ काम करते हैं, हम कानों से कुछ काम करते हैं, हम नाक से कुछ काम करते हैं। ऐसे ही हमारे बॉडी के जितने भी पार्ट हैं, हर, हर एक अंग का एक फंक्शन है। भगवान ने हमें जितने भी अंग दिए हैं उसका कोई ना कोई काम है, कोई ना कोई यूज है, कोई ना कोई पर्पस है, ठीक है। तो ऐसे ही board ऑफ डायरेक्टर्स को हमने company का ब्रेन बनाया है। हम दिमाग से क्या करते हैं? हम दिमाग से सोचते हैं, हम, हम दिमाग से डिसीजन मेक करते हैं, हम दि-, हम दिमाग से डिसीजन मेक करते हैं। लेकिन कुछ डिसीजंस हमें अपने दिमाग से, अ, नहीं करने पड़ते हैं। कुछ डिसीजन के लिए हमें अपनी मम्मी पापा की, हमें पेरेंट्स की डिसीजन, अ, हाँ लेनी पड़ती है, अपने टीचर्स की हाँ लेनी पड़ती है, गवर्नमेंट की कई बारी हाँ लेनी पड़ती है, अथॉरिटी की हाँ लेनी पड़ती है, प्रिंसिपल की हाँ लेनी पड़ती है। तो ये जो डायरेक्टर्स है ना, ये कुछ डिसीजन तो अपने आप ले पाते हैं और कुछ डिसीजंस के लिए ना अप्रूवल लेनी पड़ती है।
अब हम क्या करते हैं, अब company में और नेचुरल पर्सन के दिमाग में क्या फर्क है? बड़ा आसान है। नेचुरल पर्सन अगर अपने दिमाग को इंक्रीज करना चाहता है तो वो क्या करेगा, वो पढ़ाई करता है, ठीक है। एक इंजीनियर अगर फाइनेंस को समझना चाहता है तो वो सीए करेगा, ठीक है। एक डॉक्टर अगर मान लीजिए मैं डॉक्टर हूँ और मैं पायलट बनना चाहता हूँ तो मैं पायलट से पायलट का कोर्स करूँगा। तो जैसे जैसे मैं जो जो काम करना चाहता हूँ मैं वो वो कोर्स करूँगा तो मुझे वो काम आ जाएगा। मान लीजिए मैं टीचर हूँ और मुझे कुकिंग का शौक है तो मैं कुकिंग का कोर्स सीख लूँगा तो मुझे कुकिंग भी आ जाएगी। हमने अपने माइंड को डेवलप करना चाहते हैं तो एक ही तरीके से हम अपने माइंड को डेवलप कर सकते हैं। We need to take education and training and that's how we can increase our mental faculties. इस तरह से हम अपने मेंटल दिमाग की फैकल्टीज को इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन company के बारे में सोचिए, company तो आर्टिफिशियल पर्सन है। company अगर अपने दिमाग को इंक्रीज करना चाहती है तो company अपने दिमाग को कैसे इंक्रीज करेगी? company क्या करेगी, उस स्पेसिफिक, उस स्पेसिफिक नॉलेज वाले पर्सन को अपना डायरेक्टर बना लेगी। यानी हमें मार्केटिंग में एक्सपर्ट चाहिए तो मार्केटिंग में जो एक्सपर्ट होगा उसे मार्केटिंग, एक ऐसे आदमी को हम डायरेक्टर बना लेंगे जो मार्केटिंग का एक्सपर्ट होगा। कोई फाइनेंस का एक्सपर्ट होगा तो ऐसे आदमी को डायरेक्टर बना लेंगे जो फाइनेंस में एक्सपर्ट होगा। कोई इंजीनियरिंग में एक्सपर्ट होगा, कोई ऑडिट में एक्सपर्ट होगा, कोई किसी काम में एक्सपर्ट होगा, कोई किसी काम में एक्सपर्ट होगा। तो हम company को, company के फंक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए हमें जिन जिन कामों की जरूरत है हम उन उन, उन उन फैकल्टीज वाले लोगों को, उन उन एक्सपर्टीज नॉलेज वाले लोगों को अपने company में डायरेक्टर बनाते जाएँगे। और in the course of time ऐसा हो जाता है कि ग्रुप बहुत बड़ा हो जाता है, ये ग्रुप बहुत बड़ा हो जाता है और company को बिजनेस करने के लिए रोज नए नए तरह के डिसीजन करने पड़ते हैं। अब हर रोज ये डायरेक्टर्स, हर रोज इन डायरेक्टर, इन सभी डायरेक्टर्स को बुलाया जाए बिजनेस ट्रांजैक्ट करने के लिए जरूरी नहीं। हर रोज का मतलब हर रोज नहीं होता, यहाँ मेरा मतलब टेक्निकल मत समझ लेना बेटा। हर रोज का मतलब यहाँ हर रोज नहीं होता। हर रोज का मतलब यहाँ पे ये है, हर रोज का मतलब यहाँ ये है कि हर रोज का मतलब यहाँ पर ये है कि रेगुलर बेसिस पर, रेगुलर इंटरवल्स पर company को ये board, board ऑफ डायरेक्टर्स से गाइडेंस चाहिए होती है। डायरेक्टर्स ब्रेन है company का और हर रेगुलर बेसिस पे ये पूरे के पूरे ग्रुप को हम नहीं बना सकते। तो हम क्या करेंगे, ठीक है, हम, हम क्या करेंगे, we make a group, make a small group, make a small group, small group, ठीक है, make a small group out of, out of large group. शाबाश बेटा, out of, out of this group, Out of board of directors. तो make a small group out of board of directors. तो हम क्या करेंगे, board ऑफ डायरेक्टर्स में से एक छोटा ग्रुप बना देंगे। शाबाश। जैसे मान लीजिए हमने इंजीनियरिंग का फैसला लेना है तो उन लोगों को हम एक ग्रुप बना के उसको नाम देंगे, this is the technical committee, this is the finance committee, this is the audit committee, ठीक है। और उस स्मॉल ग्रुप का नाम हम क्या रख रहे हैं, कमेटी। उस स्मॉल ग्रुप का नाम हम क्या रख रहे हैं, कमेटी, ठीक है। और हमें डिफरेंट टाइप्स की कमेटीज, किस किस तरह की कमेटी की अपॉइंटमेंट करनी होगी। अब लॉ की रिक्वायरमेंट क्या है इसके लिए, तो अब इसके लिए लॉ की रिक्वायरमेंट क्या है, आइए हम डिटेल में इस कंसेप्ट को सीखेंगे। Concept of committees, different types of committees को हम सीखेंगे। और इस सीरीज के अंदर सबसे पहले हम पढ़ेंगे section 177। This is one of the very very important section, और इसका नाम यह है, क्या है, audit committee. नाम क्या है बेटा, audit committee, ठीक है बेटा। तो आपने इस ध्यान से इस कंसेप्ट को सीखना है, audit committee के कंसेप्ट को। This is very very technical. Section 177 इस पर्पस के लिए हम करेंगे बेटा। सबसे पहले, सबसे पहले देखो, कोई भी सेक्शन पढ़ते हैं तो उसकी एप्लीकेबिलिटी को चेक करना चाहिए। जब भी आप कोई भी सेक्शन आप पढ़ते हैं तो सबसे पहले चेक कीजिए कि एप्लीकेबिलिटी। आइए हम सबसे पहले ही चेक करेंगे कि किन किन कंपनीज को के ऊपर audit committee का सेक्शन अप्लाई होगा। जिन जिन कंपनीज के ऊपर audit committee का सेक्शन अप्लाई होगा उन उन कंपनीज को audit committee कॉन्स्टिट्यूट करनी पड़ेगी, उन उन कंपनीज को audit committee कॉन्स्टिट्यूट करनी पड़ेगी। तो आइए इसकी एप्लीकेबिलिटी देखेंगे, ठीक है। आप नोट करेंगे बेटा, audit committee, audit committee, audit committee uh, is required to be constituted, is required to be constituted, to be constituted. Audit committee is required to be constituted by, by तो किस किस तरह की company को audit committee जरूर कॉन्स्टिट्यूट करनी है, लिखिए ऑल लिस्टेड company. जो भी लिस्टेड company होगी वो audit committee को जरूर कॉन्स्टिट्यूट करेगी, ऑल लिस्टेड कंपनीज। चलिए आप लिखिए ऑल लिस्टेड कंपनीज को, जितनी भी लिस्टेड company होगी, all, all public companies, all public companies, सभी पब्लिक कंपनीज को, ठीक है, शाबाश, कुछ कंडीशंस हैं यहाँ पे। ऑल पब्लिक कंपनीज हैविंग, लिखिए आगे, having, having, having paid up capital, paid up capital, having paid up capital, जिनकी पेड अप कैपिटल ज्यादा है more than equal to, more than equal to, symbol समझते हैं बेटा, रुपीस टेन करोड़, जिनकी पेड अप कैपिटल दस करोड़ से बराबर है या ज्यादा है तो उन्हें audit committee अपॉइंट जरूर करनी होगी। टर्नओवर यानी सेल की बात कर रहे हैं बेटा, जिनकी टर्नओवर बराबर है या ज्यादा है रुपीस हंड्रेड करोड़, रुपीस हंड्रेड करोड़, तो उन्हें audit committee अपॉइंट करनी जरूरी है। शाबाश बेटा। एग्रीगेट, जिनके aggregate, aggregate outstanding, aggregate outstanding loans, aggregate outstanding loans और बोरोइंग्स, जिनके आउटस्टैंडिंग लोन्स एंड बोरोइंग्स और डिबेंचर्स और deposits, aggregate outstanding loans, borrowings और डिबेंचर्स, ठीक है, और डिपॉजिट्स, ठीक है बेटा, is equal to greater than, यानी जिनके outstanding loan, outstanding loan, borrowings और debentures are more than equal to rupee fifty crore, यानी इन तीन तरह की company को audit committee अपॉइंट करनी ही पड़ेगी, इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब ये, ये, ये सारे चीजें आप कैलकुलेट कब करेंगे, ठीक है, तो लिख लीजिए नोट, इंपॉर्टेंट नोट, ये तीनों ही बातें कैलकुलेट आप कब करेंगे, लिख लीजिए as per last, as पर last audited, as per last audited financial statement, as per last audited financial statements के अकॉर्डिंग ये सब काम, as per last audited financial statements के अकॉर्डिंग ये सब काम आपको करने होंगे, ये सब चीज़ें आपको, अ, चेक करनी होंगी और ये सब चीज़ें चेक करके आप बता सकते हैं। अगर ये चीज़ें रिक्वायरमेंट हो रही है, शाबाश, तो इन कंपनीज को audit committee की अपॉइंटमेंट करनी होगी। इन सब के ऊपर ये सेक्शन अप्लाई 177 हो जाएगा। आगे हम पढ़ेंगे audit committee के को कैसे आप कंपोज करोगे, यानी इसके कंपोजिशन के बारे में पढ़ेंगे।
आइए तो हेडिंग लिखिए, composition, composition of audit committee, composition of audit committee. Audit committee का कॉम्पोजिशन किस तरह से आप करेंगे, शाबाश। Composition of audit committee, audit committee का कॉम्पोजिशन आप कैसे करेंगे, शाबाश। आप नोट करेंगे इसमें, आ, सबसे पहले कौन-कौन होगा। The committee, the committee shall consist, the committee shall consist not less than, not less than three directors, not less than three directors, तीन डायरेक्टर्स इसके होने चाहिए, ठीक है। Three directors with independent directors, with independent directors forming, independent directors forming majority, ठीक है। तीन डायरेक्टर्स कम से कम इसमें होने चाहिए, कम से कम तीन डायरेक्टर्स होने चाहिए, ज्यादा हो सकते हैं, ठीक है। और इनमें जो मेजोरिटी होनी चाहिए, थ्री डायरेक्टर्स होने चाहिए, थ्री डायरेक्टर्स होने चाहिए with independent directors having forming, forming majority. Forming majority का मतलब ये है कि मान लीजिए तीन डायरेक्टर्स हैं तो दो डायरेक्टर्स इसमें इंडिपेंडेंट होने चाहिए, दो डायरेक्टर्स इसमें इंडिपेंडेंट होने चाहिए। ध्यान से सुन लीजिए बात को, शाबाश। और इसके अंदर एक और पॉइंट लिखेंगे, majority of the members, majority वो ध्यान से लिखेंगे, majority of the members independent हमने पहले देखा होने चाहिए। Members of audit committee, majority of the members of audit committee, जो audit committee के मेंबर्स हैं, including its chairperson, including its chairperson, यानी उस कमेटी का एक चेयरपर्सन भी होगा, including its chairperson, majority director including its chairperson, majority of the members of audit committee including its chairperson, शाबाश, उनकी ये क्वालिफिकेशंस बता रहे हैं, shall be persons of ability, shall be persons of ability, वो इस तरह के होने चाहिए, ability to read and understand, to read and understand, to read and understand financial statement, financial statements, यानी ऐसे मेजोरिटी में लोग होने चाहिए जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को पढ़ सकें और समझ भी सकें।
ठीक है, एक इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पे मेंशन कर लीजिए, एक इंपॉर्टेंट नोट यहाँ मेंशन करेंगे बेटा, एवरी company, एवरी company, ठीक है, सुन लीजिए कौन सी companies की बात कर रहे हैं, शैल रिकॉन्स्टिट्यूट, एवरी company मतलब जिसको audit committee की अपॉइंटमेंट करनी है, not every company, every company मतलब एवरी company नहीं, हाँ एवरी company जिसका मतलब उसको audit committee की अपॉइंटमेंट करनी पड़ी थी, कॉन्स्टिट्यूट करना पड़ा था। Every committee shall reconstitute its existing audit committee, its existing audit committee, बहुत ध्यान से आपने इस पॉइंट को नोट करना है, ठीक है, शाबाश, विद इन, विद इन, शाबाश, every company shall reconstitute its existing audit committee within, शाबाश, वैसे डेट जा चुकी है, इसका कोई लॉजिक नहीं बनता, लेकिन फिर भी आप सेक्शन का ये पार्ट है, 31/3/2015, यानी अगर आपकी audit committee, आपकी audit committee as per section 177 नहीं है तो by this date you must appoint by this date. और अभी, अभी तो हम 2016 में पहुँच चुके हैं ना, अभी तो हम फ-, अ, फरवरी 2016 में हैं और आपको 31/3/2015 तक की डेडलाइन थी। अगर आपकी audit committee section 177 के अकॉर्डिंग नहीं थी तो आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक है, आपको क्या करना पड़ेगा, to comply with, to comply with the, to comply with section 177। तो 177 से कंप्लाई करने के लिए आपको टाइम दिया गया 31/3/2015 तक का। एक्ट, नया एक्ट ने सेक्शन 177 ने आपको ये टाइम दिया कि 31/3/2015 तक आप क्या करना, आप अपनी audit committee को रिकॉन्स्टिट्यूट कर लेना, आप अपने audit committee को रिकॉन्स्टिट्यूट कर लेना। कब तक रिकॉन्स्टिट्यूट कर लेना, 31/3/2015 तक अपने audit committee को आप रिकॉन्स्टिट्यूट कर लेना। शाबाश बेटा, ये हमने audit committee के कंसेप्ट को सीखा। आइए हम एक बारी इसे रिवाइज करें। शाबाश, यहाँ तक audit committee में हमने जो सीखा, revision is a great tool. My, uh, the nature of my classes कि I focus more on revision than doing new new concepts. मेरा कहना, मेरा मानने का मतलब ये है कि सक्सेस पाने के लिए आप चाहे थोड़ा पढ़ें, आप चाहे कम पढ़ें, लेकिन जो पढ़ें वो खतरनाक पढ़ें। आप शाबाश, आप जो पढ़ें आपकी, आपकी नॉलेज उस पर परफेक्ट होनी चाहिए, नॉलेज अल्टीमेट होनी चाहिए आपकी। हम बात कर रहे थे बेटा, हम बात कर रहे थे कमेटीज की, हम बात कर रहे थे कमेटीज की।
Audit committee, audit committee की बात कर रहे थे, section 177 की एप्लीकेबिलिटी की बात कर रहे हैं, एप्लीकेबिलिटी की बात कर रहे हैं। Audit committee is required to be constituted, ठीक है, किन किन कंपनीज को करना पड़ेगा, तीन तरह की कंपनीज हमने यहाँ डिस्कस करी। जो भी लिस्टेड company है, लिस्टेड company की बेटा हम ना तो टर्नओवर देखेंगे, ना उसके एग्रीगेट लोन को देखेंगे, ना उसके हम पेड अप कैपिटल को देखेंगे। सुन लीजिए बात ध्यान से, जो company लिस्टेड है उसको तो audit committee अपॉइंट करनी ही पड़ेगी, ठीक है। लेकिन जो कंपनीज अनलिस्टेड पब्लिक कंपनीज हैं, that means that section is not applicable on private limited companies, this section is not applicable on private limited companies. सुन लीजिए ध्यान से, शाबाश, ध्यान से सुन लीजिए। और all public companies having, all all public companies having, यानी जो लिस्टेड company है वो तो पब्लिक company है ही होगी, ये बात तो अंडरस्टूड है। ये बात अगर आपको नहीं पता चला तो आप गलती से आ गए इस लेवल पर, आपको इस लेवल पर नहीं होना चाहिए था। अगर आपको ये नहीं पता अब तक कि जो लिस्टेड company है वो पब्लिक company तो होती होती है। माफ करना, मैं थोड़ा सा हार्श वर्ड बोल रहा हूँ, थोड़े से मैं, अ, परेशान करने वाले शब्द बोल रहा हूँ। अगर आप इस लेवल तक पहुँच गए हो, आप फाइनल लेवल तक अगर आप पहुँच गए हो और आपको ये नहीं पता कि जो लिस्टेड company है वो पब्लिक company होती होती है, शाबाश, तो आपको मुक्के लगने चाहिए कमर में जोर जोर से। You deserve मुक्के इन योर बैक, क्योंकि आपको अभी तक ये कंसेप्ट पता हो जाना चाहिए था। अगर आप मेरी फेस टू फेस क्लासेस में होते और आपको ये बात नहीं पता होती तो मैं आपकी कमर में मुक्के लगाता जोर जोर से, नहीं लगाता मतलब वैसे कहने का मतलब है कि आप डांट के पात्र हैं, आप, आप दंड के पात्र हैं। अगर आपको इस लेवल पर ये बात समझ में नहीं आई कि जो लिस्टेड company है वो पब्लिक company होती होती है। और जो दूसरी पब्लिक कंपनीज हैं जिनकी, जिनकी ये वाली रिक्वायरमेंट्स हैं, paid up capital is equal to और more than 10 crore, turnover is equal to more than 100 crore, aggregate outstanding loans, अगर आपके एग्रीगेट आउटस्टैंडिंग लोन्स, ठीक है, या डिबेंचर्स 50 करोड़ से ज़्यादा हैं या 50 करोड़ के आपके बराबर हैं, तो आपको according to last financial audited, according to last financial audited balance sheets या फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, तो अगर आपकी ये पोजीशन है तो आपको audit committee की अपॉइंटमेंट करनी ही करनी पड़ेगी। और इसके बाद हमने देखा कि कॉम्पोजिशन क्या रखोगे कि मिनिमम 3 डायरेक्टर्स, तो committee shall consist not less than 3 directors, minimum 3 directors तो आप करोगे और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स मेजोरिटी में होने चाहिए। Majority of the number of audit committee including chairperson uh, shall be persons of ability to read, shall be person of ability to read and understand financial statements. वो जिनको भी आप अपॉइंट करोगे, जिनको भी आप अपॉइंट करोगे, उनकी एबिलिटी क्या होनी चाहिए कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को समझ सकें और पढ़ सकें। अगर आपने ऐसे लोगों को, ऐसे आपने ऐसे लोगों को audit committee का मेंबर बना दिया जिन्हें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़नी ही नहीं आती, तो बताइए वो audit committee में आकर क्या कर लेंगे? कुछ नहीं कर पाएँगे वो, अगर उनको पढ़नी नहीं आती, उनको ये नो how नहीं है, ठीक है। They could be expert in other fields but they don't know how to interpret the financial statements, they will not do much, uh, work, uh, they will not achieve any purpose, ठीक है, ऑफ audit committee.
अब हमें, अब, अब हमारे मन में अगर फर्स्ट टाइम हम audit committee को सुन रहे हैं, ठीक है बेटा, तो हमारे मन में ये दो बातें उठ रही होंगी कि इसके फंक्शंस क्या हैं और इसकी पावर्स क्या हैं। Audit committee क्या काम करेगी, इसके फंक्शंस क्या हैं और इसकी पावर्स क्या हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट दो कंसेप्ट हैं। आइए हम इसे सुनेंगे और समझेंगे, एक एक बात को समझेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट तो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं बेटा फंक्शंस ऑफ audit committee. आइए अब हम करेंगे बेटा फंक्शंस ऑफ audit committee. आप एक एक पावर को ध्यान से सुनते जाएँगे और नोट करते जाएँगे। फंक्शंस ऑफ ऑडिट कमिटीज, आइए इसके फंक्शंस को नोट करेंगे, शाबाश। इसके फंक्शंस को नोट करेंगे, शाबाश। आइए लिखिए audit committee. Audit committee की जब हम बात कर रहे हैं, बहुत ध्यान से बेटा लिखिए, audit committee shall act, shall act as per terms, as per terms of, as per terms of reference, शाबाश, terms of reference specified, specified in writing by the board, शाबाश, writing by the board. तो क्या-क्या काम हो सकते हैं उस अकॉर्डिंग आप नोट करेंगे, शाबाश। Following, following are the main acts, following are the main acts of audit committee आप नोट करेंगे बेटा। नंबर फर्स्ट हम लिखेंगे, फर्स्ट लिखेंगे बेटा, Audit committee क्या करेगी, रिकमेंडेशन करेगी। रिकमेंडेशन वर्ड लिखिए, रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन फॉर अपॉइंटमेंट। ठीक, सबसे पहला function recommendation for appointment, remuneration, remuneration, ठीक है बेटा, and terms of appointment, and terms of appointment, of appointment of auditors of the company, यानी audit committee company के ऑडिटर्स अपॉइंट करने में, अ, हेल्प करेगी डायरेक्टर्स की। Recommendation for appointment, remuneration and terms of appointment of auditors of the company. तो पहला काम आप audit committee का सुन लीजिए, ये पहला काम है। इस काम के लिए हम audit committee बना रहे हैं, इस काम को करने के लिए हम audit committee बना रहे हैं। ये पहला काम है audit committee का।
शाबाश, ऐसे हम नोट करते जाएँगे, आप सुनते जाइए बेटा और समझते जाइए, लिखते जाइए। और क्या करेगी, रिव्यू करेगी बेटा, रिव्यू एंड मॉनिटर, ठीक है, रिव्यू एंड मॉनिटर। शाबाश। देखो बेटा, ला ने, अ, यहाँ पे एक फिल्टर लगा दिया है, एक्चुअली एक फिल्टर लगा दिया है फ्रॉड्स को डिटेक्ट करने के लिए। एक फिल्टर क्या है कि हमने अच्छे लोगों को अपॉइंट करना है, हम अच्छ-, आप अच्छे लोगों को, अच्छे लोग, प्रोफेशनल्स, क्वालिफाइड, इंटीग्रेटेड लोगों को, ईमानदार लोगों को आप, अ, अपॉइंट करेंगे, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तैयार करने के लिए। आप खुद ईमानदार होंगे, हम पहले अजम्पशन लेंगे। फिर ऑडिटर्स की अपॉइंटमेंट कर देंगे कि आप अगर बेईमान होगे तो ऑडिटर हमें बता देगा। और फिर एक और छलनी लगा दी है, एक और, एक और बैरियर लगा दिया audit committee का। तो audit committee भी क्या करेगी, रिव्यू करेगी, मॉनिटर करेगी of the auditors independence, of the auditors independence. Auditor कहीं डायरेक्टर्स के इन्फ्लुएंस में ना आ जाए और फ्रॉड्स पे वो पर्दा ना डाल दे, ठीक है। Review and monitor of auditors, अब ऑडिटर्स, शाबाश, ऑडिटर्स इंडिपेंडेंस को रिव्यू करेगी कि ऑडिटर्स, ऑडिटर इंडिपेंडेंट तरीके से काम करे, उसकी इंडिपेंडेंस पर, ठीक है, किसी भी तरह की आँच ना आए, ये बात इंश्योर करेगी, ठीक है, इंडिपेंडेंस परफॉर्मेंस, ठीक है। कहीं बेटा ऐसे स्कैम हुए, आप सत्यम वाला स्कैम आप देखो कि ऐसा स्कैम हुआ कि ऑडिटर्स की गलती की वजह से, ऑडिटर्स की लापरवाही की वजह से, ऑडिटर्स क्योंकि इन्फ्लुएंस में आ गए थे डायरेक्टर्स के, तो वो फ्रॉड्स को टाइमली डिटेक्ट नहीं कर पाए सत्यम वाले स्कैम में। और भी कई ऐसे स्कैम हुए, जितने भी स्कैम हुए वो उसमें ये पाया गया कि ऑडिटर्स को इंडिपेंडेंट, उनकी इंडिपेंडेंसी पे क्वेश्चन क्रिएट हो गए ऑडिटर्स की, तो इसलिए audit committee बना दी। और audit committee इस चीज़ को विजिलेंस, इस चीज़ का मेंटेन रखेगी कि जो ऑडिटर्स हैं वो डायरेक्टर्स के इन्फ्लुएंस में ना आ जाएँ और वो इंडिपेंडेंटली अपना काम करें। Review and monitor of auditors independence, performance and effectiveness, and effectiveness and effectiveness of the audit process, of the audit process. तो हम देख रहे हैं कि audit committee के क्या-क्या काम होंगे, क्या-क्या फंक्शन होंगे, किस किस तरह से वो काम करेगा। शाबाश बेटा। और थर्ड पॉइंट हम इसमें नोट करेंगे, examination of financial statements, examination of financial statements.
Examination of financial statements and the auditor's report thereon, and the auditor's report, auditor's report thereon. शाबाश बेटा। Examination of financial statements and auditor's reports thereon, financial statements का एग्जामिनेशन करना और ऑडिटर की क्या उस पर व्यू है उसको भी एग्जामिन करना, ये audit committee का काम होगा। शाबाश बेटा। और फोर्थ काम, फोर्थ इसका जो रोल है आप ध्यान से नोट करेंगे। अप्रूवल, अप्रूवल और any subsequent, approval और any subsequent modification, approval and और एनी सबसीक्वेंट मॉडिफिकेशन, ठीक है, of transactions, of transactions of the company, of the company and related parties, and related parties, ठीक है बेटा। और शाबाश, फिफ्थ पॉइंट हम इसमें ध्यान से हम समझेंगे बेटा। स्क्रूटनी करेगा बेटा, स्क्रूटनी क्या करेगा? स्क्रूटनी ऑफ इंटरकॉर्पोरेट ट्रांजैक्शंस, जो दूसरी कंपनीज के साथ इंटरकॉर्पोरेट ट्रांजैक्शन, जो कंसर्न्ड company की इंटर दूसरे कॉर्पोरेट्स के साथ जो ट्रांजैक्शन है उनकी स्क्रूटनी करेगा, ठीक है। इंटरकॉर्पोरेट ट्रांजैक्शंस, ट्रांजैक्शन का मतलब लोन्स एंड इन्वेस्टमेंट है यहाँ पे, लोन्स एंड इन्वेस्टमेंट। ट्रांजैक्शन का मतलब यहाँ पे क्या है? लोन्स एंड इन्वेस्टमेंट। शाबाश बेटा। तो हम फंक्शंस कर रहे हैं बेटा, हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ फंक्शंस कर रहे हैं कि आ, क्या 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 काम audit committee करेगी। आप देख रहे हैं बेटा, शाबाश। देखो सारे ही काम कितने इंपॉर्टेंट होंगे। वैल्यूएशन करना होगा बेटा, जहाँ जहाँ रिक्वायर्ड होगा वैल्यूएशन ऑफ अंडरटेकिंग्स, तो बहुत सारे हम काम, बहुत सारे सेक्शंस में हम वैल्यूएशन की रिक्वायरमेंट देखते हैं। आगे आप देखेंगे बेटा मर्जर, एक्विजिशन और, और भी कई केसेस में वैल्यूएशन की रिक्वायरमेंट्स बढ़ती हैं। तो वैल्यूएशन ऑफ अंडरटेकिंग, अंडरटेकिंग और एसेट्स, तो जहाँ जहाँ अंडरटेकिंग की वैल्यूएशन करनी है या एसेट्स की वैल्यूएशन करनी है, ठीक है, ऑफ the company, जहाँ जहाँ अंडरटेकिंग की या एसेट्स की वैल्यूएशन करनी पड़ेगी तो वहाँ पे ये audit committee रोल प्ले करेगी। When ever necessary, जब जब ये रिक्वायरमेंट होगा कि जब जब ये नेसेसिटी होगी, जब जब रिक्वायरमेंट होगी कि अंडरटेकिंग के एसेट्स की वैल्यूएशन करनी है, वैल्यूएशन ऑफ अंडरटेकिंग और assets of the company whenever necessary, तब तब रिक्वायरमेंट है, तब तक company का, अ, ये audit committee ये रोल प्ले करेगी, वैल्यूएशन करवाएगी। शाबाश। इवैल्यूएशन, वैल्यूएशन के बाद हम कर रहे हैं इवेल्युएट करेगी, evaluation of internal, of internal financial, शाबाश, ध्यान से समझना, financial controls, internal financial controls कि इंटरनल, इंटरनली हम कितने, अ, हमारा सिस्टम कैसा है उसको इवेल्युएशन करेगी बेटा, कोई कमी तो नहीं है, ठीक है। ऑडिटर तो बाहर से आके करेगा ना, ऑडिटर तो बाहर से आके बताएगा, हम अपने इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल को चेक करेंगे, इवेल्युएट, इवेल्युएट करेंगे, चेकिंग करेंगे, इवेल्युएशन ऑफ इंटरनल फाइनेंशियल, अ, करेंगे बेटा control and risk management systems and risk management system. ये audit committee का नेक्स्ट फंक्शन है। और last but very important, monitoring करेगी the end use, monitoring the end use of funds, यानी जिस काम के लिए हमने लोन लिया था, डिबेंचर्स इशू किए थे, शेयर्स इशू किए थे, इंटर कॉर्पोरेट लोन लिया था या बोरोइंग की थी, whatever, monitoring the end use of funds, क्या पैसा उस पर्पस के लिए खर्च हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। Monitoring the end use of funds raised through, raised through offer document, offer documents, जो पैसा पब्लिक से उठाया है उसका end used, offer documents and related matters, यानी company का पैसा आपने जो रेज किया है उसको आप उसी तरीके से यूज करवा रहे हैं जिस काम के लिए आपने वो पैसा इकट्ठा लोगों से किया था। आइए बेटा इनके फंक्शंस को हम एक बारी रिवाइज करेंगे। दीज आर ऑल फंक्शंस मैंने आपके साथ डिस्कस करे। ये फंक्शंस हैं, किसके फंक्शंस हैं? ये audit committee के फंक्शंस हैं। फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे powers, powers of audit committee, और हमने डिस्कस किया फंक्शंस ऑफ audit committee, और इसके बाद हम डिस्कस करेंगे पावर्स ऑफ audit committee. आइए बेटा पहले फंक्शंस को हम एक बारी <coughs> एनालिसिस करेंगे, <coughs> फंक्शंस को एनालिसिस करेंगे बेटा। आइए फंक्शंस ऑफ audit committee, क्या-क्या audit committee के फंक्शंस हैं।
क्या क्या इसके फंक्शंस हैं, आइए इसे हम प्रॉपर तरीके से एनालिसिस करेंगे, प्रॉपर तरीके से इसे सीखने की कोशिश करेंगे। शाबाश। Audit committee shall act as a as per terms and terms of reference specified in the writing by the board. ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग काम वो audit committee करती है। इन रिटर्न जो board ऑफ डायरेक्टर्स के साथ उनका एग्रीमेंट हुआ है। Following are the main acts, और उनमें मेन मेन काम क्या हो सकते हैं, आइए हम इसके अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं सेक्शन के according. Recommendation for appointment of remuneration and terms, terms of appointment of auditors of the company recommend करेगी, यानी audit committee, अ, रिकमेंड करेगी कि ऑडिटर्स कौन होने चाहिए, उनका रेम्यूनरेशन टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होनी चाहिए, इसके लिए वो डायरेक्टर्स को गाइड करेगी। ठीक है बेटा। और second, review and monitor of the auditors independence. ठीक है, review and monitor of the auditors independence, वो ये इंश्योर करेगी कि ऑडिटर इंडिपेंडेंटली काम करे, ऑडिटर्स डायरेक्टर्स के इन्फ्लुएंस में आके काम ना करे। उनकी परफॉर्मेंस को और उनके effectiveness of the audit process को, ऑडिट प्रोसेस को इफेक्टिवनेस, इफेक्टिवली एग्जीक्यूट किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा, इस चीज़ को मॉनिटर करेगी कौन, audit committee. Examination of financial statements and the appoint, uh, auditors report thereon. Examination of financial statements, financial statements को खुद भी एग्जामिन करेगी और ये भी एग्जामिन करेगी कि ऑडिटर उस पर क्या रिपोर्ट तैयार कर रहा है, ये सब चीज़ें काम करेगी बेटा। और फोर्थ पॉइंट हमने पढ़ा, अप्रूवल और subsequent modifications of transactions of the company and related parties. ठीक है, company और रिलेटेड पार्टी की ट्रांजैक्शंस को अप्रूव करना, ठीक है, और उसमें कोई मॉडिफिकेशन हुआ है अगर बाद में, अ, अप्रूव करना उन्हें और उनके मॉडिफिकेशन को देखना, ये ऑडिटर कमेटी का काम होगा, audit committee का काम होगा। Scrutiny of inter corporate transaction, inter corporate transaction को स्क्रूटनी करेगी, यानी चेक करेगी कि कहीं गड़बड़ झाला तो नहीं हो रहा, कहीं फ्रॉड तो company के पैसे के साथ नहीं खेल रहे डायरेक्टर्स। वैल्यूएशन ऑफ अंडरटेकिंग और assets of the company whenever necessary, अगर कहीं भी company की वैल्यूएशन करनी पड़ेगी, किसकी वैल्यूएशन करनी पड़ेगी, अंडरटेकिंग की वैल्यूएशन करनी पड़ सकती है, कई बार एसेट्स की वैल्यूएशन करनी पड़ती है, तो audit committee वहां पे अपना रोल प्ले करेगी। Evaluation of internal financial control and risk management system, company की खुद के इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल को, रिस्क मैनेजमेंट को इवेल्युएट करेगी, ठीक है, इवेल्युएट किया जाएगा। और monitoring the end use of the funds raised through offer document and related matters, monitor किया जाएगा end use of funds, end use of funds को मॉनिटर किया जाएगा raised through offer documents and related matters, इन सब मैटर्स को, इन सब बातों को, शाबाश। और ये सब क्या है, फंक्शंस हैं, किसके फंक्शंस हैं, audit committee के ये सब फंक्शंस हैं। आप इन सबको अच्छे से नोट आपने कर लिया होगा अब तक, और आप इन्हें रिवाइज करेंगे और इन्हें अच्छे से सीख कराएंगे बेटा। ये आपसे एक्सपेक्टेशंस हैं। अब हम डिस्कस करेंगे पावर्स ऑफ कमेटी। अब हम क्या डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पर, पावर्स ऑफ कमेटी। आइए हम डिस्कस करेंगे बेटा पावर्स ऑफ कमेटी।
Powers of committees. शाबाश बेटा, जैसे हमने फंक्शंस नोट किए हैं ऐसे ही हम अब पावर्स भी नोट करेंगे। शाबाश। और क्या-क्या पावर, क्या-क्या पावर्स दी गई हैं एक्ट, एक्ट ने audit committee को। देखो, अगर पावर नहीं दोगे, सिर्फ अथॉरिटी, सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी दोगे, शाबाश, सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी दोगे तो कोई भी, कोई भी पर्सन, कोई भी ग्रुप काम अपना नहीं एग्जीक्यूट कर पाएगा। शाबाश। और शाबाश, तो उसको कुछ पावर्स देनी भी जरूरी है। Audit committee की पावर्स को हम यहाँ डिस्कस करेंगे और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आइए आप मेरे साथ इन्हें नोट करेंगे। शाबाश, क्या पावर है नोट कीजिए। फर्स्ट, हम यहाँ पे फर्स्ट पावर को हम डिस्कस करेंगे point wise. To call for, to call मतलब मंगवा सकती है, क्या मंगवा सकती है? Comments. To call for comments from auditors. ठीक है, पीछे हम पढ़े, पढ़कर आए कि क्या उनकी, क्या काम करती है, कि रिव्यू करती है, ऑडिटर, ऑडिट प्रोसेस को रिव्यू कर सक, करती है। तो इसकी पावर है to call for comments from auditors about financial statements, about financial statements, about financial statements, internal control system, internal control system, scope of audit, scope of audit and observations, and observations. Auditor की क्या ऑब्जर्वेशंस हैं, क्या उसने ऑब्जर्व किया company के ऑडिट प्रोसेस के दौरान, वो ऑडिटर के कमेंट्स सीख कर सकती है कि क्या कमेंट्स हैं। ठीक है, to review financial statements, to review financial statements before, before submission to the board. Board से पहले उन्हें रिव्यू करेगा कौन? Audit committee फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को, ये उसका पावर है। शाबाश। तीसरी बात हम करेंगे to discuss any related issues, to discuss any related issues, शाबाश, with the internal, with internal इंटरनल या आप बात कर सकते हैं स्टैचुरी, जो company के स्टैचुरी ऑडिटर्स हैं, यानी जो आउट बाहर वाले ऑडिटर्स हैं या जो company के इंटरनल ऑडिटर्स हैं उनके साथ डिस्कस कर सकती है। And management to discuss any related issues with internal statutory auditors and management, यानी इन लोगों के साथ कोई भी रिलेटेड बात डिस्कस कर सकती है जो company से रिलेटेड बात है, ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स से रिलेटेड जो भी मुद्दा है उसके साथ डिस्कस कर सकती है। फोर्थ, हम इन्वेस्टिगेशन की पावर भी दे रहे हैं, टू इन्वेस्टिगेट, क्या इन्वेस्टिगेट करेगी? To investigate into any matters, into any matters, to investigate into any matters in relation, uh, in relation to its functions, relation to its functions, ठीक है, जो भी audit committee के फंक्शंस हैं उनको एग्जीक्यूट करने के लिए अगर इन्वेस्टिगेट करने की जरूरत है, इन्वेस्टिगेशन करने की रिक्वायरमेंट है, तो इन्वेस्टिगेशन भी करेगी। To have access, to have access, शाबाश, to have access on information, और इसका इंफॉर्मेशन पर फुल एक्सेस है, ठीक है, in the companies records, in the companies records, company के जो रिकॉर्ड्स हैं उसके ऊपर audit committee का फुल एक्सेस रहेगा, फुल कंट्रोल रहेगा। To have access on, access on information, to have access on information in the company's records and obtain, and obtain professional, और audit committee क्या कर सकती है बेटा? प्रोफेशनल एडवाइस, प्रोफेशनल एडवाइस भी कर सकती है for above investigation, for, uh, above investigations, investigations आप नोट करेंगे बेटा, और प्रोफेशनल एडवाइस भी ले सकती है इन सब काम को करने के लिए। To have access on information in the company's records and obtain professional advice for above investigations के बारे में फुल कंट्रोल ले सकती है। पावर्स ऑफ कमेटीज की बात हम कर रहे हैं। आइए बेटा, शाबाश। और ये सब बातें आपने नोट करी, ये सब बातें आपने नोट करी। These are all powers of, these are all powers of audit committee. शाबाश बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये सब पावर, ये सब पावर्स आपने डिस्कस करी। आइए हम इस चीज़ को फर्दर आगे हम लेकर जाएँ। शाबाश, इस चीज़ को हम एक बारी रिवाइज करेंगे सबसे पहले पावर्स ऑफ audit committee को, और फिर हम आगे इस बात को समझेंगे। तो क्या क्या पावर्स हैं? To call for comments, to, uh, call for comments, आइए नोट करेंगे बेटा। To call for comments from auditors about financial statements, internal control system, scope of audit and observations. शाबाश। To review financial statements before submission to board, ये सब पावर आपने याद करनी है। To discuss any related issues with the internal, internal, uh, with internal audit, uh, internal statutory auditors, internal auditor लिख लीजिए यहाँ पे बेटा word, and management. To investigate into any matters in relation to its functions, to investigate into any matters in relation to its functions, to have access on information in the company's record and obtain professional advice for above investigation. अगर वो इन्वेस्टिगेशन करना चाहती है तो उसके लिए फुल एक्सेस है उसका, फुल एक्सेस है उसका company के रिकॉर्ड के ऊपर, कंपनीज के रिकॉर्ड के ऊपर, और वो प्रोफेशनल एडवाइस भी ले सकती है इस काम को करने के लिए। शाबाश, हम आगे बढ़ेंगे बेटा अपनी बात से, अपनी इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और इस टॉपिक को कंक्लूड करते हुए हम आगे बढ़ेंगे बेटा। शाबाश। इन सभी पावर्स एंड फंक्शंस को पढ़ने के बाद अब मन में ये बात उठती है कि इस audit committee के बारे में शेयर होल्डर्स को किस तरह से पता चलेगा, शेयर होल्डर कैसे जानेंगे कि एक audit committee नाम की कोई चीज़ भी है। तो, अ, आपको, अ, board रिपोर्ट का कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए कि डायरेक्टर्स, अ, company के अफेयर्स के ऊपर एक रिपोर्ट तैयार करते हैं और उन्हें जनरल मीटिंग में रखा जाता है। आप पढ़कर आए हैं जनरल मीटिंग के कंसेप्ट को लाइफ में पहले, जनरल मीटिंग के कंसेप्ट को आप ऑलरेडी पढ़कर आए हैं। तो जनरल मीटिंग में, जनरल मीटिंग का एक ऑब्जेक्टिव जो होता है वो ये होता है कि, अ, जनरल मीटिंग में, अ, डायरेक्टर्स की रिपोर्ट को कंसिडर किया जाता है। तो उस रिपोर्ट के अंदर, उस रिपोर्ट के अंदर डायरेक्टर्स audit committee के बारे में डिस्क्लोज करेंगे। शाबाश, आइए इस चीज़ को हम आगे, अ, आगे की क्लास में इसको हम ऑब्जर्व करेंगे। शाबाश, आप ध्यान से नोट कीजिए। हम डिस्क्लोजर्स की बात करेंगे। डिस्क्लोजर्स की board report under section 134 sub section 3 में जो आप board रिपोर्ट बनाएँगे शैल डिस्क्लोज, क्या डिस्क्लोज करेगा? Composition of audit committee, audit committee में कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं, Areas where the board has not accepted any recommendation of the auditor, audit committee. और board रिपोर्ट में ऑडिटर एक्सप्रेसली ये लिखेगा कि किन किन मुद्दों पर डायरेक्टर्स ने audit committee की रिकमेंडेशंस को नहीं माना, यानी वो कौन से मैटर थे जहाँ audit committee ने, जहाँ audit committee ने अपनी सलाह दी थी, जहाँ वो कौन से मैटर थे जहाँ audit committee ने अपनी सलाह दी थी लेकिन डायरेक्टर्स ने उस सलाह को किसी कारण से नहीं माना। ये बात आप बताएँगे अलोंग विद रीजंस। ये बात आप बताएँगे सर, रीजंस के साथ बताएँगे कि क्यों नहीं आपने उस बात को माना। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे हमें और डिस्कस करना है, आइए हम इसे भी डिस्कस करें। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ और है, आइए। Auditors and KMP, auditors and KMP have a right to be heard in the meetings of the audit committee. Audit committee में ऑडिटर को और केएमपी को सुनवाई का अधिकार होगा। ध्यान से सुन लीजिए, जब आप पावर्स लिखेंगे तो ये डिस्क्लोजर की बात भी लिखेंगे, जब आप पावर्स ऑफ audit committee लिखेंगे तो ये डिस्क्लोजर की बात भी लिखेंगे और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी लिखेंगे अगर पावर्स के ऊपर क्वेश्चन आता है तो। Auditors and KMP have a right to be heard, यानी सुनवाई का मौका मिलेगा किसको, in the meetings of audit committee. Audit committee सुनवाई कर सकती है किसकी, ऑडिटर्स की, अगर उन्हें कोई दिक्कत आ रही है, या केएमपी की। When it considers auditor report, audit report जब कंसिडर करेगी तो क्यों वो ऑडिट रिपोर्ट इस तरह की है, तो ऑडिटर अपना पक्ष रख सकते हैं audit committee के सामने। But shall not vote, have right to vote, लेकिन ऑडिटर, ऑडिटर के पास या केएमपी के पास audit committee में वोटिंग राइट नहीं होगा, लेकिन उन्हें सुनवाई का मौका दिया जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट में सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट हम वो डिस्कस कर रहे हैं, audit committee shall see, audit committee shall see, shall see vigil mechanism if applicable. Vigil mechanism क्या क्यों बनाया जाता है? डायरेक्टर्स और एम्प्लॉइज, जो ईमानदार डायरेक्टर्स हैं या जो ईमानदार एम्प्लॉइज हैं, ईमानदार डायरेक्टर्स और एम्प्लॉइज की सुनवाई के लिए, उनके दुखों को दूर करने के लिए, जिन्हें परेशानी हो रही है काम करने में, ईमानदारी से, अ, काम करने में जिन्हें परेशानी हो रही है, ठीक है, तो उनके कुछ ग्रीवेंसेस हैं, उनके कुछ दुख हैं, उनके ग्रीवेंसेस को, उनके दुखों को दूर करने के लिए एक vigil mechanism बनाया है। और vigil mechanism हम आगे बढ़ेंगे कि किस किस सिचुएशन में vigil mechanism को बनाना पड़ता है। अगर vigil mechanism को बनाया है तो vigil mechanism के कामकाज को भी audit committee देखेगी, audit committee उसको भी सी करेगी, देखेगी। शाबाश। तो ये हमने कंसेप्ट पढ़ा बेटा। आपने पावर्स को ध्यान से, आपने पावर्स को ध्यान से नोट भी करना है और लर्न भी करना है। और आइए आगे आने वाले इसी सेशन में हम vigil mechanism को भी एक बारी पढ़ लेते हैं, vigil mechanism को भी एक बारी देख लेते हैं। शाबाश। Vigil mechanism की बात करेंगे तो ऊपर आप एक हेडिंग डालेंगे बेटा, ऊपर आप एक हेडिंग डालिए vigil mechanism, आइए, vigil mechanism section 177 ही अभी हम क्लास में डिस्कस कर रहे हैं बेटा, 177 अभी खत्म नहीं हुआ है। vigil mechanism की बात करेंगे। शाबाश बेटा। एप्लीकेबिलिटी यानी किन कंपनीज को vigil mechanism बनाना पड़ेगा, किन किन के ऊपर ये एप्लीकेबिलिटी होगी। शाबाश, आप ध्यान से नोट करेंगे। Number first, all listed companies को एक vigil mechanism बनाना पड़ेगा। जो भी company लिस्टेड होगी उसे vigil mechanism बनाना पड़ेगा, ऑल लिस्टेड कंपनीज। शाबाश बेटा, ठीक है। और दूसरी बेटा, companies which accept deposits, companies which accept deposits from public, accept deposits from public, उन्हें भी vigil mechanism क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। और companies audit committee के साथ कंफ्यूज ना कर देना, audit committee की एप्लीकेबिलिटी कुछ और तरीके से पढ़ी थी हमने, ध्यान दो बेटा, don't confuse applicability of vigil लिख लो साथ में, one must comprehend the difference साथ में लिख लो, साथ में कहीं पर अपने कागज पर कहीं साइड में लिख लो, one must not comprehend, one must not, ऐसे लिखो, one must, one must comprehend the difference between applicability of audit committee, one must comprehend, one must understand the difference between applicability of audit committee and applicability of vigil mechanism. आप ध्यान से मेरी बात को नोट करेंगे भाई, भाई शाबाश। One must understand the difference, uh, between applicability of audit committee and applicability of vigil mechanism. Applicability का बात करेंगे, जितनी भी लिस्टेड कंपनीज हैं सबके लिए एप्लीकेबल है, companies which accept deposits from public. और तीसरी बात, companies which have borrowed money, companies which have borrowed money, शाबाश, ध्यान से आप नोट करेंगे, from banks, from banks, financial institutions, शाबाश, in excess of, in excess of rupees, rupees 50 crore. अगर company बैंकों से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से 50 करोड़ से ज़्यादा लोन लिया हुआ है तो vigil mechanism, vigil mechanism appoint करेंगे। मकसद क्या है, क्यों, क्यों करेंगे, वाई, पर्पस क्या है इसका?
जो vigil mechanism होगा, vigil mechanism की हम बात करेंगे, vigil mechanism फॉर, ठीक है बेटा, vigil mechanism हम क्यों बना रहे हैं, ठीक है, लिख लीजिए, purpose of vigil mechanism is, ठीक है बेटा, to receive, to receive grievances, grievances यानी दुखड़े, grievances and reports, and report of genuine concerns of employees and directors. Vigil mechanism, purpose of vigil mechanism is to receive grievances, grievances and report of genuine concerns of employees and directors. इसीलिए vigil mechanism हम बना रहे हैं। तो vigil mechanism के बारे में हमने सीखा बेटा, ध्यान से आप नोट कर लीजिए, ध्यान से आप नोट करेंगे vigil mechanism क्यों क्यों बना रहे हैं, कहाँ इसकी एप्लीकेबिलिटी है और क्या इसका पर्पस है। जो एम्प्लॉइज, जो डायरेक्टर्स रिपोर्ट कर सकते हैं vigil mechanism को अगर उनके कुछ परेशानी हो रही है, शाबाश बेटा, उनके, उनके साथ कुछ तंगी हो रही है, ठीक है। चलिए आइए हम इस बात को आगे लेकर चलेंगे। Powers of audit committee to see vigil mechanism. Audit committee की हमने पावर्स के बारे में भी वहाँ डिस्कस करी थी लास्ट में, इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। तो power of audit committee to see, power of audit committee to see vigil mechanism, तो आइए नोट कर लीजिए, पहले हेडिंग डालिए ऊपर, power of audit committee to see vigil mechanism, power of audit committee to see vigil mechanism. आइए इस चीज को हम ध्यान से डिस्कस करेंगे। शाबाश। If company is required to form audit committee, आप साथ साथ नोट भी करते जाइए। If company is required to form audit committee under section 177, then audit committee shall see the vigil mechanism. तो audit committee vigil mechanism को भी देखेगी, ठीक है। If company is not required to form, if company is not required to form audit committee under section 177, then a director nominated by the board shall oversee vigil mechanism. ठीक है, तो vigil mech-, vigil mechanism के कामकाज को कौन देखेगा? अगर audit committee है तो audit committee देखेगी, audit committee नहीं है तो कोई director, nominated director vigil mechanism के कामकाज को देखेगा। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो नोट करने के लायक है, in case of conflict of interest on any matter, अगर किसी मुद्दे पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाए, यानी vigil mechanism और audit committee के लोग आपस में टकरा जाएँ, तो such matter shall be considered only by other members of audit committee, ठीक है, that is excluding the members having conflict of interest, ठीक है बेटा। अगर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यानी मान लीजिए किसी ऐसे audit committee के ही डायरेक्टर के ऊपर शिकायत आ गई, तो उस, उस डायरेक्ट, वो डायरेक्टर, वो डायरेक्टर जब कामकाज को, audit committee जब कामकाज को देखेगी और वहाँ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा, तो उस, उस, उस डायरेक्टर को वहाँ पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाएगा जिसका इंटरेस्ट कॉन्फ्लिक्ट पर है, जिसका इंटरेस्ट कॉन्फ्लिक्टेड है। यहाँ पे आपने बात नोट करी। आइए एक बारी दोबारा से हम इस बात को नोट कर लें। vigil mechanism के power of audit committee to see vigil mechanism, point number A में हमने क्या देखा, आइए बेटा लिखिए, शाबाश। आप देखिए पॉइंट नंबर ए हमने यहाँ पढ़ा, if company is required to form audit committee under section 177, then audit committee shall see the vigil mechanism. If company is not required to form audit committee, then a director nominated, अगर audit committee की रिक्वायरमेंट नहीं है तो एक nominated director shall oversee the board, uh, the by the, nominated by the board shall oversee the vigil mechanism. आप ध्यान से इस चीज को नोट कर लीजिए। दो सिचुएशन, दो अलग-अलग सिचुएशन यहाँ क्रिएट की जा रही हैं, ठीक है। और audit committee की पावर के बारे में, audit committee है तो audit committee देखेगी, audit committee नहीं है तो एक डायरेक्टर जो जिसको board ने नॉमिनेट किया है वो vigil कमेटी के कामकाज को vigil कमेटी के कामकाज को देखेगा। हाँ, अगर audit committee कामकाज को देख रही है और इन केस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट हो गया, यानी audit committee के किसी मेंबर के ऊपर कंप्लेंट आ गई है, तो वो, वो, वो डायरेक्टर, वो इंटरेस्टेड डायरेक्टर पार्टिसिपेट नहीं करेगा। शाबाश बेटा, उस कार्रवाई में वो इंटरेस्टेड डायरेक्टर पार्टिसिपेट नहीं करेगा बेटा, वो इंटरेस्टेड डायरेक्टर उस कामकाज में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। अब आगे की डिस्कशन में हम ये बात बेटा सीखेंगे, क्या मिसयूज भी तो हो सकता है ना बेटा, ठीक है। तो विरोधियों को, विरोधियों को तंग करने के लिए भी यूज हो सकता है। तो ऊपर आप हेडिंग डालिए बेटा, शाबाश, आप ऊपर एक हेडिंग डालेंगे, आप एक हेडिंग डालेंगे ऊपर बेटा, शाबाश, लिखिए vigil mechanism Vigil mechanism shall provide safeguard, shall provide safeguard. आपको सेफ गार्ड प्रोवाइड करना पड़ेगा क्योंकि this system could be misused as well. ठीक है, हम इंसान है ना, हम चीजों का यूज तो बाद में करते हैं, पहले उसे मिसयूज करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप नोट कर लीजिए बेटा, adequate safeguard, adequate safeguard against कि कोई इसे, कोई इस सिस्टम का विक्टिम ना बने, अगेंस्ट विक्टिमाइजेशन, है ना, कोई इस सिस्टम का विक्टिम ना बने, विक्टिमाइजेशन, ठीक है, ऑफ पर्सन्स हु यूज, शाबाश, हु यूज दिस मैकेनिज्म। अगर कोई कंप्लेंट करे तो उसे विक्टिम ना बनाया जाए, कोई इस सिस्टम का ही विक्टिम बन के ना रह जाए। यानी आपने, अ, vigil mechanism बना दिया शिकायतें सुनने के लिए, और कोई आदमी इसमें शिकायत करे तो डायरेक्टर कहते हैं बेटा देख लेंगे तेरे को बाद में, तो उसका कोई, अ, उसको ये सेफ्टी इंश्योर करें, सेफ गार्ड इंश्योर करें कि उसे नौकरी वगैरह से ना निकाला जाए या उसे और किसी तरीके से टॉर्चर या मेंटली परेशान ना किया जाए। ठीक है, शाबाश। तो आप कैसे सिक्योरिटी इसकी इंश्योर कर सकते हैं? शाबाश, direct access, direct access provide कर रहे हैं, direct access to chairperson, to chairperson of audit committee, of audit committee and board, board nominated, board of directors, board of director nominated. ठीक है बेटा, और कोई भी शिकायत करता है उसका डायरेक्ट एक्सेस होना चाहिए। किस तक डायरेक्ट एक्सेस होना चाहिए? चेयरपर्सन तक होना चाहिए, chairperson of audit committee and board of directors, board of director nominated. Audit committee नहीं है तो फिर, अ, नॉमिनेटेड डायरेक्टर होगा जो vigil mechanism के कामकाज को देख रहा होगा और उस पर डायरेक्ट एक्सेस उस तक होना चाहिए। अगर audit committee है तो audit committee, और शाबाश, और अगर नहीं है तो नॉमिनेटेड डायरेक्टर तक डायरेक्ट एक्सेस होना चाहिए शिकायतकर्ता का। जो भी शिकायतकर्ता हो उसका डायरेक्ट एक्सेस होना चाहिए ताकि वो कोई उसे विक्टिमाइज ना करे, कोई उसे शाबाश उसे तंग ना करे, इसलिए तंग ना करे क्योंकि उसने vigil mechanism को शिकायत कर दी थी।
शाबाश, आगे चलेंगे बेटा और देखेंगे कि vigil mechanism के सेफ गार्ड के बारे में हमें, हमने सीखा कि कोई विक्टिमाइज ना कर पाए, कोई विक्टिमाइज ना कर पाए शिकायतकर्ता को, और डायरेक्ट एक्सेस होना चाहिए था, डायरेक्ट एक्सेस, अ, डायरेक्ट एक्सेस होना चाहिए। किस तक डायरेक्ट एक्सेस होना चाहिए? To chairperson of the audit committee, to chairperson of audit committee and board of directors nominated. Chair अगर audit committee नहीं है तो board of director of audit, uh, board of director nominated by the board of director nominated by the board of directors. चलिए हम आगे ध्यान से देखेंगे मिसयूज ऑफ vigil mechanism को रोकने के लिए हम आइए इस पे हम आगे चर्चा करेंगे कि misuse of, misuse of vigil mechanism का, vigil mechanism का मिसयूज ना हो पाए। Misuse of vigil mechanism in case of frivolous, F R I V I L O U S, frivolous complaints, ठीक है, in case of frivolous complaints being filed by a director, अगर कोई डायरेक्टर झूठी शिकायत करे या कोई एम्प्लॉय गलत शिकायत करे, अ, ठीक है, audit committee या तो audit committee या nominated director shall take suitable action against such person. Suitable action लेना चाहिए उन लोगों को, audit committee को और नॉमिनेटेड डायरेक्टर को, इन लोगों के खिलाफ वो कार्रवाई करे। और आगे हम इसमें देखेंगे disclosure about vigil mechanism. Details of establishment of vigil mechanism shall be disclosed in the company's website and in the board report. और vigil mechanism के बारे में आप company की वेबसाइट और board रिपोर्ट पर, board रिपोर्ट में आप बताएँगे कि, अ, उसके बारे में डिस्क्लोज करेंगे board की रिपोर्ट में भी और company की वेबसाइट में भी कि कोई विक-, अ, कोई हमारे पास वि-, अ, कोई इस तरह का कोई मैकेनिज्म भी है। शाबाश, इस तरह की बातें आप वहाँ पर बताएँगे। चलिए हम अब हम बेटा क्या करने वाले हैं, अब हम क्या करने वाले हैं, आइए आज की इस पूरी क्लास को हम रिवाइज करेंगे एक बारी बेटा जाने से पहले। देखो शाबाश, रिवीजन पे ज़्यादा जोर देना चाहिए। लोग करते हैं, लोगों को नया काम रोज चाहिए, लोग बड़े ही, अ, अनसिस्टमेटिक तरीके से काम करते हैं। आगे दौड़, और हमारे नॉर्थ इंडिया में कहावत है आगे दौड़ और पीछे छोड़, आगे दौड़ते हैं पीछे छोड़ते जाते हैं, वो काम हम नहीं करना चाहिए। आइए, जब हमने इतना, इतने स-, इतना, अ, ज़्यादा बेटा, अ, इतने अच्छे, इतने सारे रूल्स को हमने एक बार देख लिया है, तो हमें ये चाहिए कि हम एक बार इन्हें रिवाइज भी कर लें। आइए बेटा, रिवाइज करना जरूरी है, आज की पूरी क्लास को रिवाइज करना। तो रेजोल्यूशन बाय circulation को हमने देखा, हमने दो कंसेप्ट देखे कि मीटिंग में क्या होता है, मीटिंग में डायरेक्टर्स रेजोल्यूशन तक आते हैं, लेकिन रेजोल्यूशन बाय circulation में क्या होता है कि रेजोल्यूशन डायरेक्टर तक जाता है, रेजोल्यूशन डायरेक्टर तक मूव करता है। ये बात हमने यहाँ देखी। आइए आइए बेटा, ये बात हमने देखी कि रेजोल्यूशन डायरेक्टर तक कैसे मूव करता है, और जब रेजोल्यूशन डायरेक्टर तक मूव करता है तो इसे कहा जाता है resolution by circulation, resolution by circulation. आइए आज की इस पूरी क्लास को हम रिवाइज करने वाले हैं। रेजोल्यूशन बाय circulation हम देख रहे हैं बेटा, the board, the board, the board और कमेटी, जैसे हमने अभी audit committee के बारे में सीखा, board भी इसे यूज कर सकता है, इस कंसेप्ट को कमेटी भी यूज कर सकता है। Thereof may pass any resolution by circulation except those resolution which are required to be passed only at the board meeting. यानी जिन कामों के लिए board मीटिंग करनी जरूरी है वो काम रेजोल्यूशन बाय circulation से पास नहीं हो पाएँगे। ठीक है, आइए, और वो काम कौन से हो सकते हैं? वो एक्ट की रिक्वायरमेंट भी हो सकते हैं, वो एक्ट की रिक्वायरमेंट भी हो सकते हैं, और वो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन की रिक्वायरमेंट भी हो सकते हैं। और रेजोल्यूशन बाय circulation अगर आप पास करना चाहते हैं तो रिक्वायरमेंट सुन लीजिए। तो ये वाली रिक्वायरमेंट, ये वाली रिक्वायरमेंट्स उसकी होंगी। पहले बात circulation of draft, the draft of the resolution along with the draft of the resolution along with all necessary papers must be circulated as under. आपको रेजोल्यूशन लिखकर उसके साथ पेपर्स अटैच करके सर्कुलेट करना है। किसको सर्कुलेट करना है? To all the members of the board और द कमेटी, सभी board के मेंबर्स को और कमेटी के मेंबर्स को वो जाना चाहिए। शाबाश, ये हमने सीखा। और to at their registered address, कहाँ भेजना है? At their registered address with the company, जो company के साथ उनका रजिस्टर्ड एड्रेस है वहाँ भेजना है। Following, in the by the following manners और मोड, मैनर मान लीजिए या मोड यानी तरीका, तरीका किस तरीके से भेजेंगे? बाय हैंड डिलीवरी भेज सकते हैं, बाय पोस्ट या कुरियर से भेज सकते हैं, ईमेल के थ्रू भेज सकते हैं, फैक्स भी आप कर सकते हैं। ठीक है, और अगले हम रिक्वायरमेंट सुन रहे हैं, सेकंड रिक्वायरमेंट सुनिए क्या थी इसमें। Resolution should approved by a majority of all the directors members who are entitled to vote on the resolution. और अगर मेजोरिटी लोग अपना वोट भेज देंगे company को, और अगर मेजोरिटी वोट मिलने के बाद, शाबाश, मेजोरिटी ऑफ द वोट अगर आ गए हैं तो वो रेजोल्यूशन पास हो जाएगा और रेजोल्यूशन अदरवाइज रेजोल्यूशन फेल हो जाएगा। तीसरे थर्ड पॉइंट हम इसमें डिस्कस कर रहे हैं। कोई भी डाउट है आप मुझे फ़ोन करके पूछ सकते हैं, डायरेक्ट एक्सेस है आपका मेरे पास, डायरेक्ट एक्सेस मैं अपने स्टूडेंट्स को देता हूँ। मेरे मेल भी आप, आ, मेरे मेल आईडी पर भी, ठीक है, L dot K dot Soni five at the rate Gmail dot com, L dot L for London, L dot K dot Soni five at the rate Gmail dot com पर आपने मेल आप कर सकते हैं। Nine eight one eight zero five zero two five two same day मैं आपके डाउट्स को देता हूँ। कई बच्चे डाउट्स तो भेजते हैं लेकिन फिर बाद में ये फीडबैक नहीं देते कि उन्हें वो समझ में आया कि नहीं। ये ब-, ये बहुत, अ, मुझे कंसर्न करती है, मुझे चिंता रहती है आप लोगों की। आप डाउट पूछते हो फिर मैं, अ, ठीक है, जो भी, अ, बेस्ट पॉसिबल जो भी हो सकता है, मैं, अ, वैसे तो डिटेल में कोशिश करता हूँ कि मैं आपके डाउट्स को डिटेल में, डिपेंड करता है कि डाउट कैसा है आपका, है ना। कुछ कुछ बच्चे तो ऑब्वियस बातों को पूछते हैं, अ, क-, मैटर को ढंग से पढ़े बिना अपने डाउट भेज देते हैं, तो मैं उन्हें, अ, दोबारा पढ़ने के लिए भी बोलता हूँ। लेकिन जब भी मैं आपके डाउट को रिस्पॉन्ड करूँ तो प्लीज़ आप वापस भी मुझे रिस्पॉन्ड करिए कि आपको वो समझ में आया कि नहीं। आपके पार्ट पे ये ड्यूटी है, आपको ये ऐसा करना चाहिए। Where a resolution is passed by circulation to prove its authenticity, the company shall, ठीक है, company, अ, resolution by circulation को ऑथेंटिसिटी देने के लिए क्या काम करेगी, ऑथेंटिसिटी देने के लिए company क्या काम करेगी, आइए ढंग से हम आगे देखेंगे बेटा। दो काम करेगी company. पहला बात तो note the same in the next board meeting, next board meeting में उसका संज्ञान लेगी, उसको नोट करेगी। Make it a, make it a part, make it a part of the minutes of that meeting, और उस मिनट के, उस मीटिंग के मिनट्स को उसका पार्ट बना देगी। Where not less than one third, where not less than one third of the total number of directors, यहाँ से एक क्वेश्चन, एग्जाम क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है, ध्यान से आप नोट करेंगे इस पॉइंट को, दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट, शाबाश। Where not less than one third of the total number of directors members required that the matter must be decided at the board meeting, और टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स के वन थर्ड डायरेक्टर ये चाहते हैं कि इस मुद्दे को तो board मीटिंग में कंसीडर किया जाए। Chairperson shall put the resolution to be decided at a board meeting. Chairman, chairperson क्या डिसाइड करेगा कि इस मुद्दे को फिर circulation से ना करके board मीटिंग में ही डिस्कस किया जाए। ध्यान से सुन लीजिए। Matters which can not be decided by circulation, अ, कोई बात समझ में नहीं आती है तो रिमाइंड भी आप कर सकते हैं, क्लास को थोड़ा सा पीछे भी कर सकते हैं। Matters which can not be decided by circulation, for such matters a board meeting is required. Matters which can not be decided by circulation, for such matters, जो मैटर आप circulation से नहीं कर पाएँगे, क्योंकि दो ही तरीके से board, board की डिसीजन हो सकते हैं, आइदर बाय circulation और बाय, आइदर बाय circulation और बाय मीटिंग। जो काम मीटिंग में नहीं होंगे वो circulation में होंगे, और जो काम circulation में नहीं होंगे वो मीटिंग में होंगे। ये बात समझ लीजिए आप। आइए यहाँ एक सेक्शन लिस्ट बनाएँगे कि किन किन कामों को आप circulation से नहीं कर सकते, इन इन कामों को board मीटिंग के ही थ्रू कर सकते हैं। पहला है section 161 sub section 4, filling of casual vacancy by the directors. अगर डायरेक्टर्स कैजुअल वैकेंसी को फिल कर रहे हैं तो ये काम, ये काम board मीटिंग में नहीं हो पाएगा। और दूसरा काम सुन लीजिए ध्यान से क्या है, 179.3 power to make calls on shareholders and issue of debentures, borrow money otherwise than on debentures. Uh, पहले ये वाली बात, ये वाली बात, पाँच बातें सुन लीजिए। इस काम को 179.3 कहता है कि board मीटिंग करनी जरूरी है। अगर आप शेयर होल्डर पर अनकॉल्ड पैसा मंगा रहे हैं, आपने शेयर इशू किया था, आपने शेयर इशू किया था और आ, कुछ पैसा अनपेड रह गया था शेयर्स पर, तो उस पैसे को आप मंगा रहे हैं, make a call on shareholders. समझ गई मैं आई की बात कि नहीं आई? आप उस पैसे को शेयर होल्डर से मंगा रहे हैं तो वहाँ पे आपको बेटा क्या करना पड़ेगा, make a call on shareholders. तो वहाँ पे इस फैसले को board मीटिंग में लेना होगा। इशू ऑफ डिबेंचर्स, आप डिबेंचर्स इशू करना चाहते हो तो इस फैसले को board मीटिंग में लेना पड़ेगा। Borrow money otherwise than on debentures, invest the company's fund, make loans, ठीक है, और पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं 182 में, तो आपको ये फैसला board मीटिंग में ही लेना पड़ेगा। 188 रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं, फैसला board मीटिंग में होगा। 184 डिस्क्लोजर ऑफ डायरेक्टर इंटरेस्ट, फैसला board मीटिंग में होगा। 186 loans and investment of company, अगर फैसला board मीटिंग में होगा। 196 अपॉइंटमेंट ऑफ एमडी डब्ल्यूटीडी, 186 में जो board में, 186 में जो board में जो board ऑफ डायरेक्टर ने काम करना है, 186 में 186 में फैसला शेयर होल्डर पर भी है, डायरेक्टर्स पर भी है, पर जो काम डायरेक्टर्स को करना है, डायरेक्टर्स को वो काम board मीटिंग में करना है, उसके लिए circulation 186 आप पढ़ेंगे तो उसमें पढ़ेंगे कुछ काम शेयर होल्डर को करना है, कुछ काम डायरेक्टर को करना है। डायरेक्टर के जिम्मे जो काम है, डायरेक्टर के हिस्से का जो काम है वो 186 में वो उसके लिए board मीटिंग करनी जरूरी है। और 196 की बात कर रहे हैं, अपॉइंटमेंट ऑफ एमडी, डब्ल्यूटीडी और मैनेजर की अपॉइंटमेंट आप कर रहे हैं तो टर्म्स एंड कंडीशंस उसकी फिक्स कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको board मीटिंग करनी जरूरी होगी। आप वो फैसला वो फैसला आप circulation से पास नहीं कर सकते। तेज इसलिए बोल रहा हूँ, ज़्यादा तेज इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि रिवीजन कर रहे हैं भाई, क्लास क्लास का टाइम खत्म हो चुका है तो उसे फटाफट बेटा हम रिवाइज कर रहे हैं। शाबाश बेटा। इसके बाद हमने शुरू किया कमिटीज़ का कंसेप्ट, सेक्शन 177 audit committee की बात कर रहे हैं, एप्लीकेबिलिटी की बात कर रहे हैं, audit committee कहाँ कहाँ एप्लीकेबल होगी। शाबाश। ऑल लिस्टेड companies पर audit committee अपॉइंट करनी पड़ेगी। Public companies having paid up capital more than equal to 10 crore और turnover 100 crore more than equal to, aggregate outstanding loans, aggregate aggregate outstanding loans और बोरोइंग्स और डिबेंचर्स और deposits more than equal to 50 crore. और इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पे लिख लीजिए, as per last audited balance sheet, ये सब चीज़ें चेक करके, ये सब चीज़ें आप चेक करोगे और बताओगे। Audit committee के कंसेप्ट को बताया कि audit committee है क्या। Audit committee एक छोटा board है out of the board of directors. Composition of audit committee, committee shall have consist not less than 3 directors, यानी जब भी जो भी इसके मेंबर्स होंगे सभी डायरेक्टर्स होंगे और कम से कम 3 डायरेक्टर audit committee के होंगे, with independent directors forming majority. और उसमें से जो भी audit committee होंगे, मेजोरिटी ऑफ द डायरेक्टर्स कौन होंगे, मेजोरिटी ऑफ द डायरेक्टर्स कौन होंगे, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होंगे। Majority of the members of audit committee including the chairperson shall persons of ability to read and understand the financial statement. और जो भी audit committee के मेंबर होंगे, चेयरपर्सन होगा, वो इस लायक होंगे कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को पढ़ सकें। और ये 31/3/2015 को टाइम दे दिया। अगर आपकी audit committee नए एक्ट के अकॉर्डिंग नहीं है तो 31/3/2015 तक आपने audit committee को नए एक्ट के अकॉर्डिंग बना लेना चाहिए था।
नए एक्ट के अकॉर्डिंग बना लेना चाहिए था। इसके बाद हमने क्या डिस्कस किया, इसके बाद हमने डिस्कस किया फंक्शंस ऑफ audit committee, और audit committee के फंक्शंस हमने सारे डिस्कस किए। फिर इसके बाद हमने powers of audit committee discuss करी, शाबाश। आगे फिर हमने क्या डिस्कस करी, पावर्स ऑफ कमेटी डिस्कस करी। पावर्स ऑफ कमेटी डिस्कस करने के बाद फिर हमने vigil mechanism के बारे में देखा, और vigil mechanism में एप्लीकेबिलिटी किसकी है, किस किस के ऊपर एप्लीकेबल है, लिस्टेड कंपनीज के ऊपर एप्लीकेबल है, companies which accept deposits from public उसके ऊपर एप्लीकेबल है, और तीसरा companies which have borrowed money from banks financial institution in excess of rupees 50 crore उसके ऊपर vigil mechanism एप्लीकेबल है। vigil mechanism में क्या करोगे, डायरेक्टर्स और एम्प्लॉयज दुखी हैं तो वो शिकायत कर सकते हैं, पर्पस ये है vigil mechanism का। और जब शिकायत जब वो करेंगे, शाबाश, तो हमें आ, क्या करना है, powers of audit committee to see vigil mechanism. Vigil mechanism audit committee अगर अपॉइंटमेंट करनी है तो audit committee की अगर अपॉइंटेड है तो vigil mechanism की निगरानी audit committee करेगी। अगर audit committee की रिक्वायरमेंट नहीं है तो डायरेक्टर्स vigil mechanism की निगरानी करने के लिए एक डायरेक्टर्स को नॉमिनेट करेगा, शाबाश बेटा। और अगर अगर audit committee के मेंबर्स के ऊपर ये शिकायत हो जाए तो उसमें वो, वो इंटरेस्टेड डायरेक्टर पार्टिसिपेट नहीं करेगा। और शाबाश, ध्यान से दीजिए, vigil mechanism shall provide safeguard, adequate safeguard against victimizations of persons who use this mechanism. अगर जो पर्सन vigil mechanism को यूज करेंगे उसको विक्टिमाइज ना किया जाए, उसको तंग परेशान ना किया जाए, और उसका audit committee के चेयरमैन का और audit committee के चेयरपर्सन पर डायरेक्ट एक्सेस उसका होना चाहिए, शाबाश, उसका डायरेक्ट एक्सेस हो जाए, मिसयूज ऑफ vigil mechanism ना हो, शाबाश, ये बात आपने ध्यान से देखनी है। Audit committee या नॉमिनेटेड डायरेक्टर इस चीज़ का ख्याल रखेगा कि इस, इस vigil mechanism का मिसयूज ना हो, और vigil mechanism के बारे में आप vigil mechanism के बारे में आप company की वेबसाइट पर और directors auditor report board report में vigil mechanism के सब बातें डिस्क्लोज करेगा बेटा। That's it for this session. मुझे इंस्ट्रक्शंस है कि मुझे, मैं ऑलरेडी पाँच सात मिनट ज़्यादा ले चुका हूँ, जो भी मुझे टाइम दिया था इन लोगों ने क्लास लेने का सिस्टम प्रोवाइड किया गया था ये क्लास लेने का, तो उससे मैं ऑलरेडी पाँच से सात मिनट एक्स्ट्रा ले चुका हूँ, तो मुझे कंक्लूड करना होगा बेटा। आप फर्दर कोई भी अगर डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप, मेरी मेल पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। That's it for this session. God bless you. Thank you very much for listening.